Good evening all of you. तो चलिए आज हम लोग शुरू करने वाले हैं class 12 का COORDINATION COMPOUND का लेक्चर नंबर 4। आज के लेक्चर में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को पढ़ने वाले हैं और वह टॉपिक क्या है, तो वो टॉपिक है हम लोग का ऑक्सीडेशन स्टेट और दूसरा जो हम लोग पढ़ेंगे वो होगा COORDINATION NUMBER। अब इसको हम लोग इंपॉर्टेंट क्यों बोल रहे हैं, इस बात को सबसे पहले आप समझने की कोशिश करें। अब देखिए, जैसा कि मैं आप लोगों को बताया हूं और जैसा कि आपको पता भी होगा कि इस चैप्टर का जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है आपका आईयूपीएसी लिखना। तो आईयूपीएसी नेम जो हम लोग लिखेंगे वो आपके बोर्ड एग्जाम हो या तो फिर आपका कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, वो आपके हर एक जगह में आपको मिलेगा ही मिलेगा। और जैसा कि हम पहले ही बता चुके हैं कि जो आपका ऑक्सीडेशन स्टेट हो गया और आपका COORDINATION NUMBER हो गया, अगर यदि आप ये दोनों को नहीं अच्छा तरीका से यहाँ पे पकड़ पाएंगे तो इसके बिना आप वहाँ पे आईयूपीएसी नेम लिख ही नहीं पाएंगे। ये संभव ही नहीं है कि आपको बिना COORDINATION मतलब कि COORDINATION NUMBER हो गया और बिना आपका ऑक्सीडेशन स्टेट के आप वहाँ पे नोमेनक्लेचर लिख पाएंगे उसको। इसका मतलब यही है कि उसका जो मेन जड़ है वो आपका ऑक्सीडेशन स्टेट हो गया और आपका COORDINATION NUMBER हो गया। इसको आपको जानना बहुत जरूरी हो जाता है। ऐसा क्यों होता है तो वो भी आपको पता चल गया कि जब भी हम लोग वहाँ पे आईयूपीएसी नेम लिखेंगे यहाँ पे कॉम्प्लेक्स साल्ट का, तो वहाँ पे क्या होगा कि आपको वहाँ पे जरूरत पड़ेगी ऑक्सीडेशन स्टेट की। ऑक्सीडेशन स्टेट का नहीं जानते हैं तो वहाँ पे अच्छा तरीका से आप नोमेनक्लेचर नहीं ही लिख पाएंगे। बात समझ में आया? इसी वजह से आप क्या कीजिएगा कि खूब ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिएगा, जितना से जितना ज़्यादा हो सके। आप जितना आपके पास जितने भी बुक होंगे वहाँ पे आप देखेंगे कि बहुत सारा क्वेश्चंस मिलेंगे आपको ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने के लिए, COORDINATION NUMBER लिखने के लिए। तब हम लोग क्या करेंगे कि अगला लेक्चर जो हम लोग को बने, बनेगा उसमें आपको बताया जाएगा आईयूपीएसी नेम लिखने का तरीका। बात समझ में आया? तो वहां से हम लोग जितने भी यहाँ पे कंपाउंड आएंगे हम लोग के पास, सभी का हम लोग आईयूपीएसी नेम लिखना स्टार्ट कर देंगे। तो सबसे पहले जो हम लोग को फोकस करना है वो हम लोग को करना है ऑक्सीडेशन स्टेट और COORDINATION NUMBER। अब देखिए हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे, कम से कम तो 15 से 20 क्वेश्चंस यहाँ पे डिस्कस करेंगे और वो सारे कंपाउंड को हम लोग यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट और COORDINATION NUMBER निकालेंगे। लेकिन देखिए मैं उतना इसी चलते बताऊंगा क्योंकि देखिए जितने भी कमजोर से कमजोर बच्चे होंगे सभी को यहाँ पे सीखने का मौका मिलेगा और हम लोग इतना ही में नहीं रुकेंगे, क्योंकि देखिए हम लोग तो पहले ही बता चुके हैं कि हम लोग वैसे टॉपिक में घुस चुके हैं कि जो हम लोग को यह चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है और वो तो आईयूपीएसी नेम है, और उसको लिखने से पहले हम लोग को ऑक्सीडेशन स्टेट को जानना बहुत जरूरी है। तो कुल मिला के देखा जाए तो ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना बहुत जरूरी हो जाता है हम लोगों के लिए।
इसी चलते हम लोग इसको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे। तो यहाँ पे क्या करेंगे, वीडियो के लेक्चर में यहाँ पे हम जितना भी डिस्कस करेंगे उतना में तो आपको काम बनने वाला नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो मैं बनाऊंगा वो मैं ना बनाऊंगा, आप तो खुद अपने से तो बनाएंगे नहीं। आप हाँ ये चीज़ है कि आप उसको भली भांति आसान तरीका से उसको समझने की प्रयास करेंगे, लेकिन मैं बता देना चाहता हूँ कि चाहे वो ऑर्गेनिक हो या फिर इनऑर्गेनिक हो, जब तक आप खुद से मेहनत नहीं करेंगे, जब तक आप अपने खुद से प्रैक्टिस नहीं करेंगे, तब तक आपके हाथ में वो आने वाला चीज़ नहीं है। इसी चलते हम यहाँ पे क्या करेंगे, आपको एक प्रैक्टिस सेट देंगे। आपको क्या देंगे, एक प्रैक्टिस सेट देंगे। अब वो प्रैक्टिस सेट होगा क्या, उसमें मैं क्या करूंगा कि लगभग आपका 45 से 50 क्वेश्चंस रहेंगे, जो कि आपका ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना होगा और आपको COORDINATION नंबर निकालना होगा। अब उतना सारा क्वेश्चंस को अगर आप डील कर लिए, आप उसको अगर बना लेते हैं, तो आप यकीन मानिए कि आप जिंदगी में कभी नहीं भूल पाएंगे कि ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकाला जाता है यहाँ पे कॉम्प्लेक्स साल्ट के अंदर, और या तो फिर आपको COORDINATION नंबर कैसे निकाला जाता है वो सारा चीज़। अब देखिए बहुत आसान चीज़ तो ये है नहीं, अगर रहता तो इतना चीज़ हम लोग इसमें खुद इतना मेहनत करने वाले थे नहीं। तुरंत से हम लोग क्या करते थे कि ऑक्सीडेशन स्टेट के बारे में हम लोग पहले भी चर्चा कर चुके थे, चाहते तो इसको छोड़ भी देते, लेकिन नहीं, हम लोग इसी चलते नहीं छोड़ रहे हैं क्योंकि हम लोग वहां पे जो ऑक्सीडेशन स्टेट और COORDINATION नंबर देखे उतना हम लोग को काम बनने वाला नहीं है। हम लोग को यहाँ बहुत सारे रूल का फॉलो करते जाना पड़ेगा, यहाँ बहुत सारे तरीका यहाँ पे देखने को हम लोग को मिलेगा। तो वो सारा चीज़ को जब हम लोग कवर करेंगे, वहाँ जो हम लोग कवर किए पिछले लेक्चर में, वहाँ पे जो ऑक्सीडेशन स्टेट निकाले, COORDINATION नंबर निकाले, उतना में हम लोग को काम नहीं बनेगा। वो बहुत ही छोटा छोटा चीज़ था और बहुत ही स्मॉल तरीका से था, इसी चलते हम लोग क्या किए उसको कवर कर लिए। लेकिन यहाँ पे क्या आएगा कि हम लोग को कंसेप्चुअल आएगा और बहुत ही पेशेंस के साथ इसमें निकालना पड़ेगा, इसी वजह से इसको खूब ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। तो उम्मीद है कि आप सभी लेक्चर्स को अच्छे तरीके से फॉलो करते आ रहे होंगे और इस लेक्चर को आप बहुत ही फोकस के साथ, पेशेंस के साथ यह लेक्चर को देखेंगे और सभी चीज़ों को बारीकी से समझने की प्रयास करेंगे, ताकि आपको नोमेनक्लेचर लिखने समय आपको ऑक्सीडेशन स्टेट जब निकालेंगे वहां पे किसी तरह से कोई भी परेशानी ना आए। ठीक है, तो चलिए हम लोग ज़्यादा बातें नहीं करते, बीच बीच में तो करते ही रहेंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले टॉपिक को आगे लेकर चलते हैं, जैसा कि हम लोग वहां पे आईयूपीएसी तक पहुंच सकेंगे। ठीक है, चलिए तो चलिए हम लोग यहाँ पे बात करते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट। तो ऑक्सीडेशन स्टेट जैसा कि हम लोग पहले भी चर्चा कर चुके थे, ऑक्सीडेशन स्टेट जो होता है वो क्या होता है, तो हम लोग यहाँ पे जब कॉम्प्लेक्स साल्ट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे हम लोग को देखना पड़ेगा कि सेंट्रल मेटल एटम के ऊपर कितना चार्ज है। क्या देखेंगे, सेंट्रल मेटल एटम के ऊपर कितना चार्ज है और वही चार्ज हम लोग को क्या कहलाएगा, यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट कहलाएगा। बात समझ में आया?
तो देखिए हम लोग कैसे निकालेंगे और हम लोग को सेंट्रल मेटल आइटम कहाँ होता है वो भी सबसे पहले, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट होंगे जो भूल चुके होंगे, तो क्या करते हैं मैं उसको थोड़ा सा रिवाइज करवा देता हूँ कि यहाँ पे जैसे हम लोग देख रहे थे कि Co-ordination compound में कि यहाँ पे हम लोग स्पेशल जो टॉपिक बात कर रहे थे किसका, तो यहाँ पे कॉम्प्लेक्स साल्ट का बात कर रहे थे। अब कॉम्प्लेक्स साल्ट में यहाँ पे देख रहे थे कि एक यहाँ पे हम लोग को मिलेगा इसी तरह से, एक होता था हम लोग को आयोनाइजेबल स्फीयर और एक होता था नॉन आयोनाइजेबल स्फीयर, जो कि नॉन आयोनाइजेबल स्फीयर हम लोग को रहता था स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर रहता था। और यहाँ पे देखते हैं कि हम लोग को यहाँ पे दो चीज देखने को मिलता है इसके अंदर, क्या क्या, तो एक होता है सेंट्रल मेटल आइटम और एक होता है लिगेंड। अब सेंट्रल मेटल आइटम हम लोग किसको बोलते हैं, तो हम लोग देखते थे कि स्क्वायर ब्रैकेट का वह स्पीसीज जो कि हम लोग को क्या होता है, मेटल होता है। क्या होता है, मेटल। तो जो मेटल होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सेंट्रल मेटल आइटम बोलते हैं। अब देखिए आपको स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर भी कभी-कभी मेटल देखने को मिलेगा, तो आप कभी भी बाहर वाला को सेंट्रल मेटल आइटम नहीं देखेंगे और उसको कभी भी मान्यता नहीं देंगे। आपको अगर सेंट्रल मेटल आइटम यहाँ पे बनाना है तो किसको बनाना है, तो जो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर होगा और जो आपका स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर मेटल होगा उसी को आप क्या बोलेंगे, सेंट्रल मेटल आइटम बोलेंगे। और उसके अलावा जितने भी स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो स्पीसीज रहेंगे वो सारा चीज आपको क्या कहलाएगा, तो वो सारा चीज लिगेंड्स कहलाएँगे। ये सारा चीज तो हम लोग पिछले के लेक्चर में डिस्कस कर चुके थे, है कि नहीं। तो चलिए <clears throat> तो ये भी समझ में आ गया कि ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होता है, तो सेंट्रल मेटल एटम के ऊपर कितना चार्ज होता है वही चार्ज क्या कहलाता है, ऑक्सीडेशन स्टेट कहलाता है। अब जनरली आपको ये, ये सारा चीज यहाँ पे जितने भी पॉइंट बनाया गया है इसको आपको याद करना बहुत जरूरी है, ताकि आप जब भी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालेंगे तो उसमें आपको ज्यादा परेशानी झेलना ना पड़े। तो हम लोग यहाँ पे क्या देखेंगे कि देखिए जब भी ग्रुप वन के मेटल मतलब ग्रुप वन का बात करेगा, जब हम लोग पीरियोडिक टेबल जब हम लोग देख चुके हैं तो उसमें जब देखेंगे कि जितने भी ग्रुप वन के एलिमेंट है, जितने भी ग्रुप वन के एलिमेंट है तो वो सारा चीज तो देखते हैं हम लोग मेटल होता है, क्या होता है, मेटल होता है। तो वहां पे हम लोग देखते हैं कि ग्रुप वन का जितने भी मेटल होते हैं, जैसा कि सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, रुबिडियम हो गया, सीजियम हो गया, तो ये जितने भी ग्रुप वन के एलिमेंट आएँगे उसका ऑक्सीडेशन स्टेट जो होता है वो कितना होता है, प्लस वन होता है। अब क्यों होता है प्लस वन, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि जितने भी ग्रुप वन के एलिमेंट है सभी के ऊपर कितना होता है चार्ज, प्लस वन ही चार्ज होता है। इसी चलते, और हम लोग तो जान रहे हैं किसी एलिमेंट के ऊपर जितना भी चार्ज होता है वही उसका ऑक्सीडेशन नंबर कहलाता है। बात समझ में आया? तो इसी चलते इसका जो होगा ऑक्सीडेशन नंबर वो कितना होता है, प्लस वन होता है। तो जब भी आपको ये सारा एग्जाम्पल दिखेगा सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम, तो ये इसके जगह में आप कितना लिखिएगा, प्लस वन चार्ज लिखेंगे, जो कि उसका ऑक्सीडेशन स्टेट है। बात समझ में आया? बहुत सारा लोगों को तो ये सारा चीज आता होगा, फिर भी मैं यहाँ पे डिस्कस करना बहुत जरूरी था, इसी चलते यहाँ मैं कर रहा हूँ। अब उसी तरह से ग्रुप टू का जो बात होगा, ग्रुप टू में जितने भी एलिमेंट आएँगे आपका, जैसे कि मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, है कि नहीं, तो इस तरह का जितने भी यहाँ पे आएँगे आपका एलिमेंट, सभी के पास क्या होगा, सॉरी, यहाँ पे क्या था कि एस आर के जगह में सिर्फ एस था जो कि सल्फर हो जाता है, वो हम लोग को यहाँ पे नहीं होता है, एस आर होता है। इसी चलते थोड़ा सा वीडियो को रोके थे और उसको थोड़ा सा एडिट कर रहे थे, है कि नहीं। तो चलिए, तो जितने भी ग्रुप टू का जो हम लोग को एलिमेंट जितने भी होंगे, जितने भी मेटल होते हैं, सभी के ऊपर कितना चार्ज होता है, प्लस टू चार्ज होता है। इसी चलते उसका जो ऑक्सीडेशन स्टेट होता है वो कितना होगा, प्लस टू होगा। बात समझ में आया? उसी हिसाब से आपका जो ग्रुप थर्टीन होता है, क्या चाहिए, ग्रुप थर्टीन, और ग्रुप थर्टीन में जितने एलिमेंट हैं, जैसा कि एल्युमिनियम है, गैलियम है, तो ये दोनों के ऊपर कितना ऑक्सीडेशन स्टेट होगा, प्लस थ्री होगा। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर कितना चार्ज होता है, प्लस थ्री होता है। बात समझ में आया? और उसी तरह से आपका जो ग्रुप सेवनटीन है, जो कि आपको हेलोजन ग्रुप है, क्या है, हेलोजन ग्रुप, जो कि सारे के सारे क्या होते हैं, नॉन मेटल होते हैं। तो नॉन मेटल में क्या होते हैं, तो देखिए यहाँ पे क्लोरीन है, ब्रोमीन है, आयोडीन है, तो ये तीनों जब भी आपको दिखेंगे तो उसका जो ऑक्सीडेशन नंबर होता है वो कितना होता है, और सॉरी यहाँ प्लस वन हो गया, इसको भी माइनस वन करना होगा। तो चलिए क्या हो जाएगा इसका oxidation number, minus one. Minus one क्यों होगा, क्योंकि इसके ऊपर कितना चार्ज हो जाता है, माइनस वन चार्ज होता है। इसी चलता है हैलोजन ग्रुप के ऊपर कितना होगा ऑक्सीडेशन स्टेट, माइनस वन। तो आप ये चारों चीज याद कर लीजिएगा कि जब भी ग्रुप वन के एलिमेंट का बात होगा तो उसके ऊपर प्लस वन चार्ज, फिर ग्रुप टू का बात होगा तो उसके ऊपर प्लस टू का चार्ज, फिर ग्रुप थर्टीन का बात होगा तो उसके ऊपर प्लस थ्री का, और ग्रुप सेवनटीन का बात होगा तो उसके ऊपर माइनस वन चार्ज होगा। अब जैसा कि आपको पता चल गया कि ये सारा चीज जब भी आपको एलिमेंट वहां पे दिखेंगे तो उसके ऊपर क्या क्या चार्ज होगा वो आपको यहाँ पे पता चल गया है कि नहीं। तो चलिए उसी तरह से अब पांचवा पॉइंट जो आता है वो है आपका रेडिकल। अब रेडिकल के अंदर आता है आपका कटायनिक स्पीसीज और अनायनिक स्पीसीज। अब यहाँ पे देखिए जो कटायनिक स्पीसीज में जब भी आपको अमोनियम दिखेगा, क्या चीज दिखेगा, अमोनियम। जैसा कि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे देख रहे हैं एन एच फोर प्लस है, क्या है, एन एच फोर प्लस। तो ये जब भी यहाँ पे देखेंगे, जब भी हम लोग को कटायनिक स्पीसीज मिले या फिर अनायनिक स्पीसीज देखेंगे तो उसके ऊपर जितना भी चार्ज रहेगा उतना ही उसका क्या होता है, ऑक्सीडेशन नंबर होता है। क्या होता है, उसी के ऊपर का ऑक्सीडेशन नंबर होता है। जैसा कि यहाँ पे जैसा कि देख रहे हैं कि एन एच फोर, क्या चीज देख रहे हैं, एन एच फोर प्लस, तो एन एच फोर प्लस का ऑक्सीडेशन नंबर क्या हो जाएगा, जितना उसके ऊपर चार्ज है वही हो जाएगा। कितना चार्ज, प्लस वन है, तो इसका मतलब है कि इसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना हो जाएगा, प्लस वन चार्ज हो जाएगा। तो पता चल गया। उसी हिसाब से आपका हो जाता है अनायनिक स्पीसीज। अब यहाँ पे देखें कि जितना भी यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है ये आपके जो लगातार जो आपका बार बार जो आपके आते रहेंगे हमेशा, वही सारा चीज को यहाँ पे मैं डिस्कस किया हूँ, क्योंकि ये सारे एग्जाम्पल आपको बार बार देखने को मिलते रहेंगे, है कि नहीं। तो इस सारा चीज को आप याद कर लीजिएगा कि कितना क्या हो रहा है उसके ऊपर। तो उसी हिसाब से देख रहे हैं कि यहाँ अनायनिक स्पीसीज में यहाँ एन ओ टू माइनस होता है। क्या होता है, एन ओ टू माइनस। थोड़ा ब्लैक कलर यहाँ पे चूज कर लेते हैं थोड़ा सा। चलिए क्या हो जाएगा यहाँ पे NO2 माइनस हो जाता है। तो हम लोग जान जाएंगे कि जब भी NO2 आएगा तो उसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर कितना चार्ज होता है, माइनस वन होता है। उसी तरह से वो NO, तो यही चीज हो गया, नाइट्रो ओ है ये, तो इसके ऊपर भी कितना चार्ज हो जाता है, तो माइनस वन होता है, तो इसका भी ऑक्सीडेशन नंबर कितना हो जाएगा, माइनस वन ही होगा। बात समझ में आया? चलिए अब उसी तरह से यहाँ पे SCN है, तो SCN भी इसके ऊपर भी कितना होता है, तो माइनस वन चार्ज होता है, तो इसीलिए इसका भी ऑक्सीडेशन नंबर क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए NCS, तो इसके ऊपर भी कितना चार्ज होता है, तो माइनस वन होता है, तो इसी चलते इसका ऑक्सीडेशन नंबर क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। अब यहाँ पे जैसा कि देख रहे हैं सी टू ओ फोर, क्या है, सी टू ओ फाइव ओ फोर, तो इसके ऊपर कितना चार्ज होता है, तो माइनस टू होता है। कितना होता है, माइनस टू चार्ज होता है, तो इसी चलते इसका ऑक्सीडेशन नंबर कितना हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए EDTA, क्या है, EDTA, तो EDTA के ऊपर कितना चार्ज है, माइनस फोर चार्ज है। कितना है, माइनस फोर चार्ज, तो इसका ऑक्सीडेशन नंबर भी कितना हो जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा। अब यहाँ पे देख रहे हैं P O four three minus, तो इसके ऊपर भी कितना चार्ज दिख रहा है, तो माइनस थ्री दिख रहा है, तो थ्री माइनस दिख रहा है, तो इसका मतलब है कि इसका भी ऑक्सीडेशन नंबर कितना हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा। उसी तरह यहाँ से देख रहे हैं कि S O four two minus, इसके ऊपर कितना चार्ज है, तो इसके ऊपर माइनस टू चार्ज है, तो इसका मतलब है कि इसका भी ऑक्सीडेशन नंबर कितना हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। इसका कहने का मतलब यही है कि जब भी देखेंगे यहाँ पे कि कटानिक स्पीसीज हो या फिर अनायनिक स्पीसीज हो, तो उसके ऊपर जितना चार्ज होंगे तो वही चार्ज उनका क्या कहलाएंगे, ऑक्सीडेशन नंबर कहलाएंगे। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने समय अगर इन सारा चीज यहाँ पे हम लोग को कहीं दिखेगा कंपाउंड में, तो वहां पे हम लोग को आसानी से लिखने में आराम होगी। तो वो कैसे होगी, तो आपको यहाँ पे याद होना बहुत जरूरी है कि NO2 के ऊपर मतलब कि NO2 का कितना ऑक्सीडेशन स्टेट होता है, वो NO का कितना होता है, SCN का कितना होता है, सी टू ओ फोर का कितना होता है। तो ये सारा चीज अगर आपको एग्जाम्पल में वहां दिखेगा तो आपको याद होना चाहिए कि उसके ऊपर कितना चार्ज होता है। सो बात समझ में आया? बाकी तो जब हम लोग इसको डिस्कस करेंगे, जब हम लोग वहां पे ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना स्टार्ट करेंगे वहां पे साल्ट का, तो उसमें आपको और अच्छा तरीका से समझ में आना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप कोशिश कीजिएगा कि ये सारा चीज को आपको याद होना बहुत जरूरी है कि यहाँ पे जितने भी पांच पॉइंट बताएं, पांचों का पांचों पॉइंट आपको याद होना बहुत जरूरी है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे हम लोग, अ, यहाँ पे जितने भी बात किए वो हम लोग कटायनिक का बात किए और अनायनिक का बात किए, और हम लोग न्यूट्रल लिगेंड को भी देख लेते हैं कि जब भी आपका न्यूट्रल लिगेंड आ गया तो जब भी आपको न्यूट्रल लिगेंड दिखेगा तो उसके ऊपर चार्ज कितना होता है, कुछ नहीं होता है। तो कुछ चार्ज नहीं होगा तो इसका मतलब होता है, और हम लोग तो जान रहे हैं कि लिगेंड के ऊपर जितना चार्ज होगा वही उसका ऑक्सीडेशन नंबर हो जाएगा। तो यहाँ पे जब यहाँ कोई किसी तरह का चार्ज दिखा क्या, चार्ज हम लोग को होता ही नहीं यहाँ पे, तो नहीं होता है न्यूट्रल लिगेंड में, तो इसी चलते उसका जो ऑक्सीडेशन स्टेट होगा वो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। बात समझ में आया? कटायनिक जो लिगेंड होंगे उसके ऊपर जितना चार्ज होगा वही हो जाएगा उसका ऑक्सीडेशन स्टेट, और वही अगर अनायनिक स्पीसीज में देखेंगे तो उसी का उस, उसके ऊपर जितना चार्ज होगा वही उसका ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगा।
और न्यूट्रल लिगेंड में जब बात करेंगे तो उसके ऊपर एक कोई भी चार्ज नहीं होता है, तो इसी चलते यह क्या हो जाएगा, हम लोग को जीरो हो जाएगा उसका ऑक्सीडेशन स्टेट। बात समझ में आए? तो इस तरह से यहाँ हम लोग कुछ टर्म को यहाँ पे देखें तो सारा कुछ आपको याद होना बहुत जरूरी हो जाता है। अब यहाँ पे देखें कि यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, तो sum of oxidation state of all species in neutral complex equal to zero. यहाँ पे क्या बोल रहा है कि हम लोग कि न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स जो होगा उन लोग का जितने भी ऑक्सीडेशन स्टेट होंगे तो सभी का अगर हम लोग सम करेंगे तो उस सम करने के बाद उसका कितना हो जाएगा, तो जीरो के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, जीरो के बराबर। अभी आपको समझ में नहीं आया, चलिए एग्जाम्पल लेंगे तो एग्जाम्पल के साथ आपको समझाने में थोड़ा आराम होगा मुझे। तो उसके बाद थोड़ा सा ये भी चर्चा कर लेते हैं कि जब भी हम लोग देखेंगे कि अनायनिक कॉम्प्लेक्स है, क्या है, अनायनिक कॉम्प्लेक्स है, तो अनायनिक कॉम्प्लेक्स है तो सभी का अगर सम करेंगे तो सभी के सम करने के बाद जो उसके ऊपर जो अनायनिक कॉम्प्लेक्स के ऊपर जो चार्ज होता है वही चार्ज के इक्वल वो होता है। अब इसको समझते हैं ये दोनों पॉइंट को कि ये कहना क्या चाह रहा है। चलिए इसको एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। तो देखिए जैसा कि यहाँ हम लोग दो एग्जाम्पल लेकर आए हैं, ये वाला जो एग्जाम्पल है यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं ये, ये इसके ऊपर कोई भी किसी तरह का चार्ज है क्या, नहीं है। तो नहीं है तो इसका मतलब है कि यह कैसा हम लोग का कॉम्प्लेक्स है, तो ये हम लोग का न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है क्योंकि चार्ज नहीं है। लेकिन अब यही एग्जाम्पल दूसरा कहाँ में देखिए तो दूसरा में देख रहे हैं कि इसके यह जो कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स के ऊपर जो हम लोग को देख रहे हैं कि कितना है चार्ज हम लोग को दिख रहा है और कैसा चार्ज दिख रहा है, प्लस चार्ज दिख रहा है। तो मतलब कि ये जो हम लोग को कॉम्प्लेक्स है वो कैसा कॉम्प्लेक्स है, तो ये हम लोग को कटायनिक कॉम्प्लेक्स है। कैसा है, कटायनिक कॉम्प्लेक्स है। तो इसी तरह से देखेंगे हम लोग, इसी तरह का जो हम लोग कॉम्प्लेक्स रहेगा उसी का हम लोग क्या निकालेंगे, कोऑर्डिनेशन मतलब ऑक्सीडेशन स्टेट हम लोग निकालेंगे। तो इसमें क्या बोल रहा है कि ऑक्सीडेशन स्टेट जो हम लोग निकालेंगे वो तो सेंट्रल मेटल आइटम को निकालेंगे। यहाँ पे सेंट्रल मेटल आइटम कौन है, तो आयरन है। उसी तरह से यहाँ पे देख रहे थे यहाँ कौन है, प्लेटिनम है। तो यहाँ पे जब हम लोग निकालेंगे दोनों का ऑक्सीडेशन नंबर, तो ऑक्सीडेशन नंबर तो निकालने के बाद हम लोग जैसा कि इस तरह से लिखेंगे, मान के चलिए, हालांकि तो नीचे हम लोग सॉल्यूशन करेंगे तो वहां पे आपको पूरा अच्छा तरीका से समझ में आ ही जाएगा। लेकिन यहाँ पे देखिए कि जब ये इसका ऑक्सीडेशन स्टेट कुछ और होगा, इसका कुछ होगा, इसका कुछ होगा, तो जब सभी स्पीसीज का हम लोग क्या करेंगे, सम करेंगे, तो सम करने के बाद जो ऑक्सीडेशन स्टेट आता है वो कितना आता है, जीरो। मतलब कि ओवरऑल पूरा जो कॉम्प्लेक्स जो रहता है यहाँ पे सभी के ऊपर हम लोग को कैसा चार्ज है, तो जीरो है। तो जीरो है इसका मतलब कि सभी का जो ऑक्सीडेशन स्टेट जो निकालेंगे सभी का अगर हम लोग सम करेंगे तो सम करने के बाद कितना आएगा, जीरो आएगा। बात समझ में आया? तो उसी तरह से यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे हम लोग को कैसा है, कटायनिक कॉम्प्लेक्स दिख रहा है। तो कटायनिक कॉम्प्लेक्स है तो सभी स्पीसीज का हम लोग ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने के बाद सभी का अगर हम लोग सम करेंगे तो सम करने के बाद जो हम लोग को आएगा किसके बराबर आएगा, तो उसके चार्ज के बराबर आएगा। तो कितना है, प्लस टू है। तो मतलब कि यहाँ जो हम लोग निकलेगा ऑक्सीडे मतलब कि ये सभी स्पीसीज का ऑक्सीडेशन स्टेट को जोड़ने के बाद जो आएगा वो कितना इक्वल आएगा हम लोग, तो उसके चार्ज का कितना हो जाएगा, प्लस टू। और यहाँ पे इस, कोई चार्ज नहीं था, इस चलते किसके इक्वल आएगा, जीरो के आ जाएगा। मान के चलिए कोई ऐसा हम लोग कॉम्प्लेक्स लिए जिसके ऊपर कोई चार्ज था, मान के चलिए यहाँ पे माइनस टू रहता, क्या रहता, माइनस टू।
तो किसके इक्वल हो जाता है? अगर सभी को हम लोग सम करेंगे, सभी का ऑक्सीडेशन स्टेट को सम करेंगे तो सम करने के बाद किसके इक्वल आता? तो माइनस टू के इक्वल आता। इसका मतलब है कि अगर आयनिक कॉम्प्लेक्स है तो उसके ऊपर जितना चार्ज रहेगा उसी के इक्वल हो जाता है। वही चीज यहाँ पे लिखा हुआ था कि sum of oxidation state of all species, कि जितने स्पीसीज हैं सभी का ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने के बाद सभी को अगर हम लोग सम करेंगे तो वो किसके इक्वल होगा? तो वो इक्वल होगा जीरो का। कब? जब न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स रहेगा तब। और अगर वही आयनिक कॉम्प्लेक्स रहा, कटायनिक हो या फिर अनायनिक हो, तो दोनों में कॉम्प्लेक्स में हम लोग को क्या होगा कि अगर उसके ऊपर जितना चार्ज रहेगा उसी चार्ज के इक्वल वह हो जाएगा। बात समझ में आया? जैसा कि यहाँ पे एग्जांपल के तौर में देखें तो यहाँ पे कितना आ जा रहा था, इसका प्लस टू आ जाएगा। हालांकि अभी हम लोग दो केस हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, जब हम इतना ही हम लोग को यहाँ पे चर्चा करना था। अब यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना आरंभ कर देंगे। तो जैसे जैसे हम लोग क्या करेंगे, ऑक्सीडेशन स्टेट को निकालने शुरू करेंगे, तो उसी तरह से आपको क्या हो जाएगा, सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा कि कैसे क्या निकालना होता है। सो ठीक है, तो ये उम्मीद है कि यहाँ तक के जितना अभी तक बताए हैं सभी चीज़ आपको अच्छा तरीका से समझ में आ गया होगा। अब हम लोग क्या करते हैं कि जो अगला टर्म है, हालांकि इसको हम लोग अभी निकाल के दिखा देते हैं, लेकिन अभी निकाल के नहीं दिखा रहे क्योंकि इसका एग्जाम्पल हम लोग नीचे लिखे हुए हैं, तो वहीं पे हम लोग सारा कुछ पूरा क्लियर कर लेंगे। बात समझ में? तो चलिए अभी तक तो आपको पूरा समझ में आ गया है। तो चलिए इसी तरह से यहाँ पे हम लोग केस वन हम लोग बात करते हैं। अब केस वन में क्या है कि यहाँ पे जैसा कि क्वेश्चंस बताया गया कि calculate the oxidation state and coordination number in given complex. तो यहाँ पे क्या करना है कि हम लोग यहाँ पे टॉपिक पढ़ रहे थे क्या चाहिए, तो ऑक्सीडेशन स्टेट। क्या चीज पढ़ रहे थे, ऑक्सीडेशन स्टेट। तो ये सारा एग्जाम्पल को हम लोग ऑक्सीडेशन स्टेट ही निकालते, लेकिन हम सोचे यहाँ पे कि आपको यहाँ पे साथ ही साथ क्या बता दिया जाए, कोऑर्डिनेशन नंबर भी बता दिया जाए, तो एक ही साथ आपको क्या हो जाएगा, सारा कंफ्यूजन भी दूर हो जाएगा और सारा कुछ यहाँ पे समझ में भी आ जाएगा। तो अगला लेक्चर बनाने का जरूरत नहीं होगा कोऑर्डिनेशन नंबर के लिए। बात समझ में आया? तो इसी चलते यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट भी और कोऑर्डिनेशन नंबर को भी पूरा हम लोग निकालते चले जाएंगे। तो अब देखिए यहाँ पे कि ऑक्सीडेशन स्टेट निकालेंगे कैसे यहाँ पे। तो जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पे हम लोग निकालेंगे किसका, तो जो सेंट्रल मेटल आइटम है उसको। तो यहाँ पर भी मेटल दिख रहा है और यहाँ पे भी मेटल दिख रहा है, तो आखिर किसको माने हम लोग सेंट्रल मेटल आइटम? तो जैसा कि आप सभी लोग तो जान चुके हैं, क्योंकि पिछले लेक्चर में भी आपको डिस्कस किए थे और अभी भी कुछ समय पहले बताए कि जो भी हम लोग सेंट्रल मेटल आइटम होगा वो हम लोग देखेंगे कि स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर कौन मेटल है। तो ये बाहर वाला तो हम लोग गिनेंगे नहीं, तो अंदर में देखेंगे अंदर कौन है। तो यहाँ पे देखें कि आयरन है, तो आयरन जो है मेटल यही आपका क्या हो जाएगा, सेंट्रल मेटल आइटम हो जाएगा। तो इसी को हम लोग ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है, तो चलिए निकालते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे इसका कितना होता है ऑक्सीडेशन नंबर। तो यहाँ पे देख रहे हैं हम लोग को है पोटेशियम, क्या है पोटेशियम, और पोटेशियम के ऊपर ये कि कौन सा ग्रुप का है, तो ग्रुप वन का है। क्या है, ग्रुप वन का। तो हम लोग फिर यही चार्ट में जाएंगे, मतलब यहाँ पे जो आपको बताए थे कि ग्रुप वन में जितने भी मेटल आएंगे सभी के ऊपर कितना चार्ज होता है, प्लस वन, तो उसका ऑक्सीडेशन नंबर भी कितना हो जाएगा, प्लस वन ही हो जाएगा। तो ये चीज समझ में आ गया। तो हम लोग यहाँ पे पहचान भी लिए कि पोटेशियम जो है ग्रुप वन का है, तो ग्रुप वन का है, इसका मतलब है कि इसके ऊपर कितना चार्ज होगा, प्लस वन होगा। कितना हो जाएगा जी, प्लस वन चार्ज होगा। अब यहाँ पे देख रहे हैं पोटेशियम कितना संख्या में है, तो देख रहे हैं चार है, तो चार से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे उसके चार्ज से। बात समझ में आया। चलिए अब यहाँ पे क्या करते हैं हम लोग, सम करते चले जाते हैं, सभी का ऑक्सीडेशन नंबर सम करते हैं। अब यहाँ पे देखिए फेरस का, मतलब कि यहाँ पे आयरन का, आयरन का हम लोग को पता है क्या, नहीं है पता, इसी का तो निकालना है। अब इसी को क्यों निकालना है, क्योंकि हम लोग जान रहे हैं कि जब भी हम लोग यहाँ पे जो सेंट्रल मेटल आइटम होता है, सेंट्रल मेटल आइटम हम लोग को जनरली किससे बिलोंग करता है, तो डी ब्लॉक से करता है। और वो जो डी ब्लॉक का जो एलिमेंट होते हैं क्या होते हैं, ट्रांजिशन मेटल होते हैं। और ट्रांजिशन मेटल का ऑक्सीडेशन नंबर फिक्स नहीं रहता है, वो वेरी करते रहता है। तो इसी चलते इसका इस कंपाउंड में हम लोग को क्या होगा, इसका ऑक्सीडेशन नंबर वो हम लोग को पता नहीं है। लेकिन ये जो ग्रुप वन है, ग्रुप टू है, ग्रुप थर्टीन है, ग्रुप सेवनटीन है, इन लोग को क्या रहता है, पूरा फिक्स रहता है कि कितना कितना चार्ज होगा। सो इसी चलते यहाँ पे आपको बताया गया है कि किसके ऊपर कितना चार्ज होगा। सो तो ये आपको हमेशा फॉलो होगा कि जहां जहां आपको ये सारा चीज दिखा तो उसके ऊपर चार्ज यही सब होंगे। बात समझ में आए। लेकिन आपको यहाँ पे बात किया जा रहा है क्या चीज, तो सेंट्रल मेटल आइटम को, सेंट्रल मेटल आइटम आपका डी ब्लॉक से ट्रांजिशन मेटल है इन लोग, तो इन लोग को वेरी कर जाता है ऑक्सीडेशन नंबर, तो इसी चलते यहाँ पे उसी को निकाला जा रहा है। बात समझ में आया। चलिए तो अगर इसको हम लोग को पता नहीं है, इसी को निकालना है तो इसको हम लोग क्या मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं। कितना मान लेते हैं, एक्स, ठीक है, इसी को हम लोग निकालना है। अब फिर इसको सम कर देंगे प्लस। अब यहाँ पे देखिए सी एन है, क्या चीज है, सी एन, और आपको पता है कि ये जो सी एन है, ये सी एन आपका कौन सा लिगेंड है, तो अनायनिक लिगेंड है। क्या है जी, अनायनिक लिगेंड। और सी एन हम लोग को कैसा रहता है, तो ये हम लोग जानते हैं कि ये होता है हम लोग को सी एन माइनस रहता है। क्या चीज रहता है जी, सी एन माइनस रहता है। तो इसके ऊपर कितना चार्ज है, माइनस वन है। तो आपको बताया ना कुछ समय पहले ही, देखिए यहाँ पे तुरंत देखिए, देखिए इसी चलते आपको बताया गया था कि ये चार्ट आपको याद रहना बहुत जरूरी है। तो आपको बताया गया था कि जब भी हम लोग यहाँ पे लिगेंड यहाँ पे बात करेंगे तो अनायनिक अगर स्पीसीज है और अनायनिक स्पीसीज के ऊपर जितने भी हम लोग को चार्ज होते हैं वही चार्ज उसका क्या हो जाता है, ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाता है। तो यहाँ पे हालांकि सी एन को डाला नहीं गया था, यहाँ पे वो सारा चीज डाला गया था जो आपको पूरा रिपीट होता था और आपको वहाँ पे आ, मतलब कंफ्यूजन होता है ये सारा चीज में, तो वही सब यहाँ पे सिर्फ इंक्लूड किए थे। हालांकि आप तो सी एन को जान रहे थे पहले से ही कि सी एन के ऊपर कितना चार्ज होता है, माइनस वन होता है। तो आपको पता चल गया कि इसके ऊपर कितना चार्ज था, माइनस वन, तो यहाँ पे माइनस वन करेंगे, ठीक है ना। अब माइनस वन, अब यहाँ पे देखिए साइनाइड कितना है, तो यहाँ पे देख रहे हैं कितना है जी आपका सिक्स है, तो सिक्स है तो सिक्स से यहाँ कितना करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। अब इक्वल्स टू, अभी आपको बताए थे कि ये कैसा है हम लोग को न्यूट्रल है, क्या चाहिए, न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है। क्यों? क्योंकि यह कॉम्प्लेक्स में हम लोग को किसी तरह का कोई चार्ज दिखा क्या, नहीं, तो नहीं दिख रहा है तो कॉम्प्लेक्स साल्ट हम लोग कैसा है यहाँ पे, तो न्यूट्रल है। और न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स का यहाँ आप जान रहे थे कि सभी स्पीसीज का अगर ऑक्सीडेशन स्टेट को हम लोग सम करेंगे तो सम करने के बाद कितना होता है, जीरो के बराबर होता है। कितना बराबर होता है, जीरो को। देखिए यही चीज तो यहाँ लिखा गया था, देखिए यहाँ पे।
कि sum of oxidation state of all species in neutral complex. तो ये तो कैसा एग्जांपल है, तो न्यूट्रल, न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स का ही एग्जांपल है। तो न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स का जब भी एग्जांपल रहेगा तो उसमें जितने भी स्पीसीज होंगे तो सभी स्पीसीज का ऑक्सीडेशन स्टेट का अगर सम करेंगे तो सम करने के बाद किसके इक्वल होता है, देखिए जीरो का इक्वल होता है। तो इसीलिए किसके इक्वल करती है, जीरो। अब यहाँ से निकालिए एक्स का वैल्यू, तो वही हो जाएगा सेंट्रल मेटल आइटम का आपका, अ, ऑक्सीडेशन स्टेट। तो यहाँ देखिए फोर वन से गुना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, फोर ही हो जाएगा, प्लस यहाँ से कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए सिक्स है सो माइनस वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा कितना हो जाएगा, माइनस सिक्स हो जाएगा, इज इक्वल्स टू जीरो, इतना हो गया। अब यहाँ पे देखिए एक्स का वैल्यू नहीं निकाल लेंगे, एक्स का वैल्यू निकाल लेंगे तो कितना हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा, कितना हो जाएगा जी, प्लस टू। तो प्लस टू जो आया है ये आपका क्या हो जाएगा, ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगा किसका, सेंट्रल मेटल आइटम का। मतलब इसके ऊपर कितना चार्ज हो गया, प्लस टू हो गया, कितना हो गया जी, प्लस टू हो गया। ये तरह से आपको ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना है। तो बताइए किसी तरह का कि कहीं भी कोई प्रॉब्लम हुआ क्या, नहीं हुआ। तो इसी तरह से आपको क्या करना है, ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना है। अब हम लोग यहाँ पे निकालेंगे क्या चीज, COORDINATION नंबर। क्या निकालेंगे जी, COORDINATION नंबर निकालेंगे, ठीक है। अब COORDINATION नंबर कैसे निकालेंगे, सो सबसे पहले देखिए, तो हम लोग जानते हैं कि यहाँ जो भी संख्या रहता है लिगेंड के बगल में जो भी नंबर होता है वही आपका क्या हो जाता है, COORDINATION नंबर। इसका कहने का मतलब क्या होता है कि कितने लिगेंड है सो सेंट्रल मेटल आइटम से जुड़े हुए हैं, या फिर कितने मतलब कि लिगेंड्स सेंट्रल मेटल आइटम से कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाए हैं, तो वही आपका क्या हो जाता है, COORDINATION नंबर हो जाता है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि कितना है, तो छह हम लोग को साइनाइड है सो मिलकर के कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाया होगा किसके साथ, फेरस के साथ, मतलब तो इसी चलते यहाँ कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा, क्या चाहिए, COORDINATION नंबर। बात समझ में आया? तो COORDINATION नंबर आपका क्या हो गया, सिक्स हो गया। इस तरह से आपको पता चल गया। अब चलिए, हालाँकि जो COORDINATION नंबर है यहाँ पे हम लोग यहाँ पे आगे डिस्कस करेंगे कि COORDINATION नंबर निकालने का आपको जो यहाँ पे डायरेक्टली देख देख के जो यहाँ पे निकाल दे रहे हैं ऐसा हम लोग निकालेंगे नहीं आगे, जैसे क्योंकि यहाँ पे जो हम लोग बात कर रहे हैं वो हम लोग कैसा बात कर रहे हैं, तो मोनोडेंटेड लिगेंड का बात कर रहे हैं। आगे डाइडेंटेड, ट्राइडेंटेड ये, ये सारा चीज आना शुरू हो जाएगा तो वहाँ पे आपको कंफ्यूजन होने लगेगा और डायरेक्ट यहाँ पे देख करके COORDINATION नंबर नहीं निकाले, निकाल पाएंगे। हाँ, ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने का कोई भी झमेला नहीं, अगर आपको उसके ऊपर का चार्ज अगर आपको पता है कि कौन सा यहाँ पे मॉलिक्यूल है जिसके ऊपर आपका कितना चार्ज होता है, जैसे कि यहाँ पे अभी सी एन आया तो सी एन के ऊपर कितना चार्ज होता है आपको पता है तो फट से निकाल लिए। तो उसी तरह से सभी का अगर ऊपर कितना चार्ज होता है आपको पता है तो आप आराम से ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लेंगे। लेकिन COORDINATION नंबर में थोड़ा सा झमेला हो जाता है, अब कब होगा वहां पे आपको बताएंगे, है कि ना। चलिए, तो इसी तरह सभी आपको निकालते चलना है। तो चलिए अगर आप समझ गए हैं तो चलिए निकालने की प्रयास कीजिए इसका सेकंड नंबर का। तो यहाँ पे हम लोग किसका निकालेंगे, तो यहाँ पे हम लोग किसका निकालेंगे, तो कॉपर का निकालेंगे। किसका निकालेंगे, कॉपर का। तो देखिए कॉपर सेंट्रल मेटल आइटम है और इसको निकालना है तो इसी को हम लोग क्या मान लेंगे, यहाँ पे एक्स निकाल मान लेंगे एक्स। अब चलिए प्लस, अब यहाँ पे देखिए क्या आ गया, अमीन आ गया। क्या चाहिए, अमीन, जो जिसको आप लोग अमोनिया बोलते थे पहले, अभी यहाँ अमीन बोलेंगे। और अमीन के ऊपर क्या है, तो कोई भी चार्ज नहीं होता है क्योंकि यह न्यूट्रल लिगेंड होता है। तो न्यूट्रल लिगेंड होता है तो न्यूट्रल लिगेंड के ऊपर कोई चार्ज नहीं है तो जीरो हो गया, क्योंकि उसके ऊपर चार्ज कैसा है, जीरो है। अब जीरो के साथ अब यहाँ पे देखिए अमोनिया कितना था, तो अमोनिया कितना है यहाँ पे, चार है, तो चार से हम लोग क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। अब फिर प्लस, अब यहाँ पे देखिए एस ओ फोर है, क्या चाहिए, एस ओ फोर। अब एस ओ फोर के ऊपर कितना चार्ज होता है, तो माइनस टू होता है। कितना होता है जी, माइनस टू, तो यहाँ लिख देंगे माइनस टू। अब यहाँ पे एक ही था तो एक ही इतना ही रखते हैं। अब हम लोग के पास देखिए कि ये कैसा हम लोग को कॉम्प्लेक्स है, तो हम लोग फिर देख रहे हैं कि इस कॉम्प्लेक्स के ऊपर किसी तरह का कोई चार्ज दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा है। तो नहीं दिख रहा है, इसका मतलब है कि यह न्यूट्रल हम लोग को कॉम्प्लेक्स है, और न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है तो हम लोग जान रहे हैं कि जब भी न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स रहेगा तो उसके जितने भी स्पीसीज रहेंगे तो सभी स्पीसीज, उसके सभी स्पीसीज का जितने भी कोऑर्डिनेशन मतलब कि ऑक्सीडेशन स्टेट होगा, सभी के ऑक्सीडेशन स्टेट के सम करने पर किसके इक्वल होगा, जीरो का। तो यहाँ किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो का। बात समझ में आया, वो पॉइंट आप समझ में आ ही गया होगा कि क्या वहां पे लिखा गया था सम वाला से। बात समझ में आया? चलिए अब यहाँ पे निकालिए, तो यहाँ पे देख रहे हैं एक्स हो गया प्लस, अब यहाँ से देखिए फोर जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, जीरो ही हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा two is equal to zero. तो यहाँ से जब x का वैल्यू निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे जैसे ही हम लोग x का वैल्यू निकालेंगे तो x बराबर क्या हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा। कितना हो जाएगा जी, प्लस टू हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग देखें कि कॉपर का जो ऑक्सीडेशन स्टेट निकला वो कितना आ गया, प्लस टू आ गया। बात समझ में आया? चलिए तो इस तरह से हम लोग इसका ऑक्सीडेशन नंबर निकाल लिए। अब बात आता है इसका कोऑर्डिनेशन नंबर का। किसका बात आता है, कोऑर्डिनेशन नंबर का। तो कोऑर्डिनेशन नंबर कैसे निकालेंगे, फिर देखिए यहाँ पे कि कितना लिगेंड उससे जुड़ा हुआ है सेंट्रल मेटल आइटम से। अब देखिए ये जो स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर है तो वो हम लोग को लिगेंड नहीं होता, हम लोग पहले ही डिफाइन कर चुके हैं कि जो लिगेंड होता है वो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर वाला ही होता है। बात समझ में आया? तो यहाँ पे देख रहे हैं कि कौन लिगेंड है, यहाँ पे अमीन है। अब अमीन है से देख रहे हैं कि कितना अमीन यहाँ है, तो चार अमीन मिलकर इसके साथ हम लोग को कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाया। तो कितना कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएगा, चार। तो इसी चलते इसका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। कितना हो जाएगा जी, चार। बात समझ में आया? तो इस तरह से हम लोग इसका कोऑर्डिनेशन नंबर भी निकाल लिए। बात समझ में आया? चलिए अब फिर हम लोग नेक्स्ट में जाते हैं। तो आपको तो उम्मीद है कि आपको और समझ में आना स्टार्ट हो गया होगा। तो चलिए उसी तरह से आप क्या कीजिए, इसको थर्ड नंबर को आप सॉल्यूशन करके देखिए। तो चलिए इसको निकालेंगे। तो आपका सेंट्रल मेटल आइटम कौन है, तो ये आपका निकल है, निकल का ही निकालना है। तो आपको पता होना चाहिए कि इसका निकालना है तो एक्स मान लेंगे। चलिए प्लस, अब यहाँ पे देखिए सीओ है, क्या है जी, सीओ है। अब सीओ के ऊपर कितना चार्ज होता है, तो आपको पता है कि ये आपका न्यूट्रल लिगेंड है। कैसा है, न्यूट्रल लिगेंड है। अब ये न्यूट्रल लिगेंड है तो न्यूट्रल लिगेंड के ऊपर आपका कितना चार्ज होता है, तो उसके ऊपर चार्ज जीरो होता है, तो जीरो हो गया। अब यहाँ पे देखिए सीओ कितना है, तो सीओ आपका चार है, तो चार से यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा। बात समझ में आया? चलिए अब देख रहे हैं कि यहाँ पे न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स था, कैसा कॉम्प्लेक्स था, न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स, कोई भी चार्ज नहीं था, तो इसी चलते किसके सम हो जाएगा जी, जीरो, किसके सम, जीरो। तो यहाँ से बताइए कि x बराबर कितना हो जाएगा, तो जीरो, कितना आ जाएगा, जीरो। इसका मतलब है कि यहाँ पे जो निकल का ऑक्सीडेशन स्टेट निकला है वो कितना आ गया, जीरो, कितना आ गया, जीरो आ गया। बात समझ में? अब यहाँ पे आपको निकालना है कोऑर्डिनेशन नंबर, क्या निकालना है, कोऑर्डिनेशन नंबर। तो कोऑर्डिनेशन नंबर आप बताइए कितना हो जाएगा, तो देख रहे हैं यहाँ पे जो सीओ है वो कितना कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएगा, चार, क्योंकि यहाँ पे चार सीओ है, है कि नहीं। तो यहाँ पे देख रहे हैं और सीओ में यहाँ पे लोन पेयर भी रहता है और हम लोग को क्या रहता है, नेगेटिव चार्ज भी रहता है, लेकिन नेगेटिव चार्ज जाके हम लोग को क्या होता है वहाँ पे, मतलब वहाँ पे क्या होता है जी, तो वहाँ पे जाके कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है, तो एक समय में एक ही वहाँ पे डोनेट होता है लोन पेयर, तो इसी चलते यहाँ पे कितना बॉन्ड बनाता है, एक बनाता है कोऑर्डिनेट बॉन्ड, और वैसा वैसा कैसा है, चार गो यहाँ पे मिलके बनाएगा, तो कितना कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन जाएगा, चार। तो इसी चलते इसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। बात समझ में आया? तो इस तरह से हम लोग यहाँ से ऑक्सीडेशन स्टेट भी निकाल लिए और कोऑर्डिनेशन नंबर भी निकाल लिए। तो बस आपको बहुत ही आसान तरीका से बनते चला जाएगा, बस शर्ते आपको ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने के लिए कि लिगेंड के ऊपर कितना चार्ज होता है, अगर वो पता है तो आपको और आराम से निकल जाएगा। फिर चलिए निकालते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं सेंटर मेटल आइटम कौन हो गया, तो यहाँ पे देख रहे हैं कोबाल्ट है, तो कोबाल्ट को निकालेंगे। चलिए नहीं पता है उसी को एक्स मानेंगे, प्लस अब यहाँ देखिए यहाँ पे क्लोरीन है, क्या चाहिए, क्लोरीन है मतलब Cl है, और Cl के ऊपर कितना चार्ज होता है, नेगेटिव माइनस वन होता है, क्योंकि हैलोजन ग्रुप से, ग्रुप 17 से, तो इसके ऊपर कितना चार्ज होता है जी, माइनस वन होता है, माइनस वन। और देखिए क्लोरीन कितना है यहाँ पे, तो दो है, कितना है जी, दो, तो यहाँ पे कितना से मल्टीप्लाई कर देंगे, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे। चलिए फिर प्लस, अब यहाँ पे देखिए ई एन है, क्या है, ई एन, और ई एन के बारे में आपको बताया गया था। ई एन का क्या होता है, मतलब इसका होता था इथाइलिन डाई अमीन होता था। क्या होता था, इथाइलिन डाई अमीन। अगर आप उसका स्ट्रक्चर भूल गए हैं तो चलिए बना देते हैं आपको कि यहाँ पे क्या होता था उसका एन एच टू, और यहाँ होता था सी एच टू होता था, फिर सी एच टू, और क्या होता था एन एच टू, ये होता था उसका स्ट्रक्चर। क्या होता था उसका स्ट्रक्चर। और ये हम लोग को किसके अंदर आता था, तो न्यूट्रल लिगेंड के अंदर आता था। तो बताइए इसके ऊपर किसी तरह का चार्ज आता था क्या, नहीं आता है। तो किसी तरह का चार्ज नहीं है, तो इसका मतलब कि जो इथाइलिन डाइअमीन है उसके ऊपर कोई चार्ज नहीं, तो उसका जो ऑक्सीडेशन स्टेट होता है वो कितना होता है, तो जीरो होता है। तो जीरो और इंटू कितना है यहाँ पे ई एन, तो यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पे इथाइलिन डाइअमीन कितना लिया गया है, दो लिया गया है, तो यहाँ पे कितना मल्टीप्लाई करेंगे, दो से, और फिर यहाँ से प्लस हो गया। अब यहाँ पे देखिए सी एल आ गया, फिर सी एल के ऊपर कितना चार्ज होता है, तो माइनस वन होता है, तो फिर यहाँ पे माइनस वन लिख देंगे, कोई दिक्कत। और फिर देखिए कुल मिला के यहाँ पे कि कौन सा आपका यहाँ पे कॉम्प्लेक्स मिल रहा है, तो फिर न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स मिल रहा है, तो न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है तो किसके इक्वल हो जाएगा, तो जीरो के इक्वल हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं।
अब इसको सॉल्व कीजिए, यहाँ से देखिए x हो जाएगा, यहाँ से कितना हो जाएगा माइनस टू हो जाएगा, फिर वहां से जीरो हो जाएगा और फिर वहां से कितना हो जाएगा minus one is equals to zero. तो जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो सॉल्व करने के बाद जो x बराबर आएगा कितना आ जाएगा देखिए, तो x बराबर आ जा रहा है आपको प्लस थ्री, कितना आ जा रहा है प्लस थ्री। तो आपका इस तरह से जो है यहाँ पे कोबाल्ट का ऊपर चार्ज होगा वो कितना आ गया प्लस थ्री, मतलब कि इसका जो ऑक्सीडेशन स्टेट है कितना है प्लस थ्री हो जाएगा। बताइए कितना आराम था, आपको कहाँ पे दिक्कत हो सकता था कि इसके ऊपर कितना चार्ज है, यही ना दिक्कत हुआ। तो इसी चलते मैं पिछले वीडियो में भी आपको बोला था कि आपको उसके ऊपर कितना चार्ज होता है कोई भी लिगेंड के ऊपर, तो आपको उसका नाम, उसका स्ट्रक्चर और उसके ऊपर चार्ज कितना होता है वो सारा चीज अगर आपको याद है तो आप बहुत ही आराम तरीका से सारा कुछ इसको डील कर लीजिएगा। अब देखिए अचानक से स्टूडेंट के पास ये सारा चीज मिल जाएगा तो वो तो पूरा घबरा जाएगा, बोलेगा पप्पा कितना बड़ा चीज आ गया, लेकिन है क्या बड़ा चीज एकदम नहीं है, बहुत छोटा छोटा चीज है दोस्त। बस आपको जितना कहते जा रहे हैं उतना अगर आप करते जा रहे हैं तो आपको बहुत आराम तरीके से पूरा चैप्टर समझ में आएगा। अब जिस तरह से यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल रहे हैं ना, कोऑर्डिनेशन नंबर निकाल रहे हैं ना, उसी तरह से आपको बहुत आसान तरीका से आपको नोमेनक्लेचर भी लिखा लिखने के लिए हम सिखा देंगे। बात समझ में आए? तो इसी तरह से बस वीडियो को फॉलो करते चले जाए और पूरा एकदम इंजॉय के साथ पढ़ते चले जाइए। अब चलिए बात आता है हम लोग को कोऑर्डिनेशन नंबर का। किसका बात आता है? कोऑर्डिनेशन नंबर का। तो कोऑर्डिनेशन नंबर निकालिए, देखिए यहाँ पे आप अब ई एन है, क्या है ई एन है, और यहाँ पे क्लोरीन है, क्या चाहिए क्लोरीन। तो क्लोरीन के ऊपर हम लोग को जान रहे हैं, ये सारे चीज हम लोग समझ गए ना। लेकिन अभी देखिए यहाँ पे जो क्लोरीन है वो क्लोरीन हम लोग के किसके अंदर आता था, वो तो वो आता था हम लोग को मोनोडेंटेड लिगेंड के अंदर। लेकिन ये जो इथाइलिन डायअमीन था ये किसके अंदर आता था, ये आता था हम लोग को बाइडेंटेड लिगेंड के साथ। लेकिन अगर यदि आप यहाँ पे कोऑर्डिनेशन नंबर पहले जिस हिसाब से हम लोग लिखते आ रहे थे, अगर उस हिसाब से आप लिखिएगा तो पूरा पूरी गलत हो जाएगा। आप क्या करते हैं यहाँ पे देखते हैं कि कितना कितना नंबर में है प्रेजेंट, तो यहाँ देखते हैं इथाइलिन डायमीन दो है और यहाँ पे देखते हैं कि क्लोराइड कितना है दो है, तो दो और दो चार, तो आप क्या लिख देते हैं यहाँ पे फट से कि कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो जाएगा चार। लेकिन ये होगा क्या, नहीं होगा, इसका कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, कितना हो जाएगा सिक्स। अब ये कैसे हो गया, अब फिर बच्चा लोग फिर कंफ्यूजन, इसी चलते बोलते हैं देखिए अगर आप बहुत ही पेशेंस के साथ वीडियो देख रहे हैं और बहुत ही अच्छा तरीका से आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। अब वहां पे देखिए अगर उस तरह से आपको बताया जाता तो उस हिसाब से आप क्या करेंगे, पूरा गलत कर देंगे। अब यहाँ पे देखिए कि इसको निकालने का तरीका कुछ और होता है, कोऑर्डिनेशन नंबर निकालने का तरीका कुछ और होता है। बात समझ में? जो अब ऐसा मत बोलिएगा कि ऊपर जो हम लोग दो एग्जाम्पल तीन एग्जाम्पल जो सॉल्व किए हैं इसका जो कोऑर्डिनेशन नंबर लिखे हैं वो गलत हो जाएगा, नहीं वो सही है। क्यों? क्योंकि देख रहे हैं कि CN जो है वो भी हम लोग को मोनोडेंटेड है और अमोनिया जो है वो भी हम लोग को मोनोडेंटेड है, फिर CO है वो भी हम लोग को मोनोडेंटेड था, इसी चलते वो सारा चीज क्या हो कि हम लोग को सही था। लेकिन यहाँ पे जब हम लोग बात करते हैं तो ये चौथा नंबर में, तो यहाँ पे जब सॉल्व कर रहे हैं तो यहाँ पे नंबर के अकॉर्डिंग जब यहाँ गिन रहे हैं तो वो क्या हो रहा है, गलत हो जा रहा है। वो कैसे, आखिर गलत है तो हम लोग निकालेंगे कैसे, ये भी जानना है। चलिए तो कल ही हम लोग डिस्कस किए थे क्या चीज, तो एक डेंटिसिटी लिगेंड का जो हम लोग क्लासिफाई किए थे डेंटिसिटी के अकॉर्डिंग, वो तो आपको बोले थे ना उसी समय कि ये चीज आपको याद होना बहुत जरूरी है कि कौन सा लिगेंड किसके अंदर आता है। तो हम लोग देखे थे कि वहां जो क्लोराइड था, क्लोराइड क्या चाहता, तो वो हम लोग मोनोडेंटेड लिगेंड के अंदर आता था। और ये जो इथाइलिन डायअमीन है ये हम लोग को मोनोडेंटेड नहीं है, ये हम लोग को बाइडेंटेड के अंदर आता है। बात समझ में आया? तो अब यहाँ पे देखिए जो, जो कोऑर्डिनेशन नंबर जो हम लोग को निकालना आता है, क्या चाहिए, कोऑर्डिनेशन नंबर जो निकालना होता है, आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे देखिए पहले फॉर्मूला लिख लेते हैं, क्या चाहिए, फॉर्मूला। तो यहाँ पे देखेंगे कि कोऑर्डिनेशन नंबर का निकालने का जो फॉर्मूला होता है, अगर वो क्या चीज है, अगर वो बाइडेंटेड है, क्या चीज है, बाइडेंटेड है, क्या चीज है, बाइडेंटेड। आप इसको याद कर लीजिएगा और अच्छा से एक जगह लिख लीजिएगा कि किसके लिए कितना होता है। तो ये देखिए बाइडेंटेड, अब बाइडेंटेड का जो फॉर्मूला था वो होता है टू इंटू डेंटिसिटी, क्या होता है, टू इंटू डेंटिसिटी होता है। बात समझ में आया? अब ये टू इंटू डेंटिसिटी, अब फिर डेंटिसिटी आ गया। अब डेंटिसिटी तो आपको याद होगा कि डेंटिसिटी था क्या चीज, तो आपको जैसा कि पता होगा कि अगर आप मेरे पिछले लेक्चर को देखे होंगे तो आपको पूरा अच्छा तरीका से समझ में आया होगा कि आखिर ये डेंटिसिटी कितना था। तो ये डेंटिसिटी का मतलब होता है कि डेंटिसिटी का मतलब क्या होता है कि अगर वह लिगेंड के कितना लोन पेयर डोनेट किया है सेंटर मेटल आइटम को, तो वही आपका क्या कहलाता था, डेंटिसिटी कहलाता था। नंबर ऑफ लोन पेयर जो डोनेट होता है वो कितना नंबर में डोनेट किया है, तो वही क्या कहलाता था, डेंटिसिटी कहलाता था। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि बाइडेंटेड लिगेंड कौन है, तो वो आपका इथाइलिन डायमीन है। अब इथाइलिन डायमीन तो आप वहां पे जान रहे थे कि टू था, कितना है यहाँ पे टू। अब ये टू कहाँ है, तो वो टू इंटू यहाँ पे क्या कर रहे हैं, टू इंटू अब यहाँ पे डेंटिसिटी कर रहे हैं, क्या चीज कर रहे हैं, डेंटिसिटी यहाँ पे कर रहे हैं। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि जो इथाइलिन डायमीन जो था वो यहाँ पे कितना हम लोग को डोनेट कर रहा है, तो यहाँ पे देख रहे हैं कितना यहाँ लिखा हुआ है दो है, दो है, तो इसी चलते डेंटिसिटी यहाँ क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। अब ये टू कहाँ से आता था, तो ये आता है बाय, मतलब कि किसके आता था, बायडेंटेड लिगेंड के चलते ये कितना आया, दो दो आया। बात समझ में आया? अब मान के चलिए यहाँ पे तीन रहता, क्या रह जाता, तीन रह जाता, तो यहाँ पे डेंटिसिटी की जगह हम कितना लिखेंगे, यहाँ पे तीन, लेकिन अभी कितना है, दो है, तो यहाँ पे कितना हो गया, दो। अब इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा। बात समझ में आया? और वही जैसा चलिए आपको एक फ्रेश पेज में लिख देते हैं कि किसके लिए कितना क्या होगा। सो कहाँ लिख दे, चलिए यहीं पे लिख देते हैं, क्या चीज लिख देते हैं यहीं पे कि मान के चलिए अगर आपको रह गया मोनोडेंटेड, क्या रह गया, मोनोडेंटेड रह गया, मोनोडेंटेड, तो अगर मोनोडेंटेड रह गया तो इसके लिए क्या हो जाएगा, तो वन इंटू डेंटिसिटी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, one into denticity, one into denticity, denticity.
बात समझ में आया? अगर आपको मोनोडेंटेड लिगेंड अगर मिला तो उसमें उसका जो COORDINATION नंबर निकालने का जो फॉर्मूला होगा वो कैसा होगा, तो वन इंटू डेंटिसिटी। बात समझ में आया? अब ये डेंटिसिटी क्या होगा, कितना नंबर में वो डोनेट करेगा सो, और ये तो मोनोडेंटेड के लिए ही कहा गया, ये वन आ गया। अब फिर उसी तरह से आपको पता चल गया कि बायडेंटेड में क्या चाहिए, बायडेंटेड में, तो बायडेंटेड लिगेंड में जब आपको रहेगा तो बायडेंटेड के लिए टू आ गया और वहां डेंटिसिटी लिखेंगे कि डेंटिसिटी में देखेंगे कि वहां कितना हम लोग को वह डोनेट कर रहा है सो। बात समझ में आया? अब फिर उसी तरह से ट्रा हो गया, उस सब हो गया, तो ट्राई फिर टेट्रा और पेंटा के लिए पढ़े थे हम लोग नहीं है, तो डायरेक्ट यहाँ पे क्या आ जाएगा हम लोग को, हेक्सा आ जाएगा। क्या हो जाएगा, हेक्सा डेंटेड आ जाएगा। बात समझ में आया? तो हेक्सा डेंटेड के लिए क्या हो जाएगा, तो इसका फॉर्मूला बस यहाँ पे कितना हो जाएगा, टू की जगह में यहाँ पे सिक्स हो जाएगा, क्योंकि हेक्सा डेंटेड था तो वहां पे कितना डोनेट करता है, तो सिक्स करता है, तो यहाँ पे सिक्स हो गया। अब यहाँ पे देखेंगे कितना नंबर में यहाँ पे डोनेट कर रहा है, तो इस चलते यहाँ क्या लिख देंगे, डेंटिसिटी, क्या लिख देंगे, डेंटिसिटी लिख देंगे। बात समझ में आया? तो ये चीज आपका होता है फॉर्मूला किसका निकालने के लिए, तो COORDINATION नंबर निकालने के लिए फॉर्मूला। बात समझ में आया? चलिए COORDINATION नंबर निकालेंगे तो उसका फॉर्मूला हम लोग को इस तरह से हो गया, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको अच्छा तरीका से समझ में आ गया होगा। तो अब यहाँ पे ये तो समझ में आ गया। तो अब यहाँ पे देखिए अभी किसके लिए निकाले, तो अभी आप निकाले हैं सिर्फ इथाइलिन डायअमीन के लिए, तो क्योंकि यह क्या चीज था, बाइडेंटेड था, क्या था, बाइडेंटेड। तो बाइडेंटेड का सॉल्व किया तो कितना आ गया यहाँ से, फोर आ गया, और फोर आ गया तभी ये क्या चाहिए, ये मोनोडेंटेड है। तो मोनोडेंटेड के निकालने के लिए क्या करिएगा, तो आप ही अभी ही आप पढ़े कि मोनोडेंटेड का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, वन इंटू डेंटिसिटी। क्या होता है, वन इंटू डेंटिसिटी। तो अभी यहाँ पे देखिए वन तो होता है वो, और डेंटिसिटी कितना नंबर में यहाँ पे डोनेट कर रहा है, तो दो है यहाँ पे, कितना है, दो। तो आप गुना कीजिएगा जब यहाँ पे, तो वन इंटू टू हो जाएगा, तो मतलब कितना हो जाएगा, टू। तो टू यहाँ पे आ गया कितना COORDINATION नंबर क्लोरीन से, और फिर यहाँ फोर आ गया इससे इथाइलिन डाई अमीन से। तो फोर और टू को जब मतलब कि ऐड कीजिएगा कितना हो जाएगा, सिक्स। तो उस हिसाब से यहाँ पे देखें कि COORDINATION नंबर यहाँ पे निकाले तो कितना आ गया यहाँ पे, तो उसका फोर ना होकर के कितना आ गया, सिक्स आ गया। कितना आ गया जी, सिक्स आ गया। बात समझ में आया? तो इस तरह से यहाँ पे हम लोग COORDINATION नंबर निकालेंगे। चलिए थोड़ा सा अगर आपको कंफ्यूजन हुआ होगा तो चलिए अगला वाला नंबर कवर हो जाएगा, ठीक है। चलिए ऑक्सीडेशन स्टेट में तो किसी तरह का कोई परेशानी नहीं होना चाहिए स्टूडेंट को, क्योंकि ये तो बहुत ही आसान हो जाता है। और यहाँ पे COORDINATION नंबर निकालने में थोड़ा सा परेशानी हो सकती है, लेकिन परेशानी नहीं, अब अगर लगातार आप प्रैक्टिस कीजिएगा ना, एक दो तीन चार बार कीजिएगा तो ऑटोमेटिक आपको पूरा समझ में आ जाएगा। चलिए ना अभी तुरंत ही आपको समझ में आ जाएगा। देखिए फाइव नंबर में देखिए, अब इसका सबसे पहले ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते हैं, तो उम्मीद है कि आप तो निकाल भी लिए होंगे। चलिए एल्यूमिनियम का निकालना, चलिए सबसे पहले पोटेशियम के ऊपर कितना होता है चार्ज, वन होता है। अब कितना पोटेशियम है यहाँ पे, तीन है, तो चलिए फिर ऐड किए। अब यहाँ पे एल्यूमिनियम को हम लोग एक्स मानेंगे, चलिए फिर प्लस, अब यहाँ पे देख रहे हैं कि सी टू वो फोर, अब C two O five, C two O four के ऊपर कितना चार्ज होता है, अब यही चीज आपको याद नहीं रहेगा कहां से आप बना पाइएगा, इसी चलते आप उसके चार्ज कितना कितना होता है उसको आप याद रखिएगा। तो हम जानते हैं कि सी टू ओ फोर के ऊपर कितना चार्ज होता है, तो माइनस टू चार्ज होता है।
कितना होता है जी? माइनस टू चार्ज होता है। अब यहाँ पे देख रहे हैं कि कितना है सी टू ओ फोर, तो तीन है, तो यहाँ से तीन हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे। अब फिर देख रहे हैं यहाँ पे न्यूट्रल हम लोग को कॉम्प्लेक्स है, तो इसी चलते किसके सम हो जाएगा, जीरो के इक्वल हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए सॉल्व कीजिए तो थ्री प्लस एक्स और माइनस में कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, इज इक्वल टू जीरो। तो जब सॉल्व कीजिएगा तो एक्स बराबर मिलेगा प्लस थ्री, कितना हो जाएगा प्लस थ्री। तो इस हिसाब से देखें कि यहाँ पे एल्युमिनियम का कितना आ गया, प्लस थ्री आ गया, कितना आ गया जी, प्लस थ्री आ गया। अब यहाँ पे हम लोग को फिर बात आता है किसका, COORDINATION नंबर का, कितना COORDINATION नंबर का बात होता है। अब यही तो मेन चीज है निकालना। अब देखिए यहाँ पे COORDINATION नंबर हम लोग कैसे निकालेंगे, शांति से अच्छा से समझने की कोशिश कीजिएगा। फिर ध्यान देखते हैं लिगेंड हम लोग को कहाँ है। लिगेंड यहाँ पे देखें कि सिर्फ और सिर्फ हम लोग को सी टू ओ फोर मिला, क्या चीज है, सी टू ओ फोर सिर्फ यहाँ पे देखने को मिला। और हम लोग जानते हैं कि सी टू ओ फोर कैसा लिगेंड है हम लोग को, तो फिर हम लोग यहाँ पे जानते हैं कि सी टू ओ फोर जो है ये हम लोग को बाइडेंटेड लिगेंड है। क्या चाहिए, बाइडेंटेड लिगेंड है। अब देखिए फिर इसको जानने के लिए आपको मेरा पिछले लेक्चर तो देखना ही पड़ेगा। अगर आप अच्छा तरीका से जान देखे हैं और अगर आप उसको याद किए तो आपको तो पता ही होगा कि ये जो सी टू ओ फोर है किसका एग्जाम्पल है, तो मोनो नहीं डाइडेंटेड लिगेंड का। और अभी जान रहे हैं कि डाइडेंटेड लिगेंड का जो हम लोग को निकालते हैं यहाँ पे फॉर्मूला, वो हम लोग को कैसा होता था, तो टू इंटू डेंटिसिटी। तो यहाँ पे हम लोग जान गए कि टू इंटू डेंटिसिटी, तो टू इंटू अब डेंटिसिटी के जगह हम कितना है, तो देखिए यहाँ पे कितना है जी, थ्री है, तो यहाँ पे कितना मल्टीप्लाई हो जाएगा थ्री। तो जब इसको सॉल्व कीजिएगा कितना हो जाएगा सिक्स, कितना आ जाएगा सिक्स। तो इसी चलते इसका COORDINATION नंबर कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा। तो उम्मीद है कि आपको अच्छा तरीका से समझ में आया आना स्टार्ट हो गया होगा। तो मेन चीज आपको जो यहाँ पे फोकस करना है, आपको यहाँ पे देखना है कि कौन सा लिगेंड कैसा है, मोनोडेंटेड, डाइडेंटेड या फिर डाई को ही हम लोग बाय भी बोलते हैं, ठीक है ना। कंफ्यूज मत कीजिएगा कि कभी डाई बोल रहे हैं कभी बाय बोल रहे हैं, पिछले लेक्चर में ही आप समझ चुके हैं। चलिए, और फिर उसी तरह से तीन लिगेंड तो आधी करना है, एक तो हम लोग मोनोडेंटेड, एक हम लोग को बाइडेंटेड और तीसरा जो हम लोग को याद करना है वो हेक्साडेंटेड। और हेक्साडेंटेड में मात्र एक ही एक एग्जाम्पल है, वो कौन सा है हम लोग को, तो ईडीटीए था। क्या चीज था, ईडीटीए। तो वो तो ऐसे याद रहता है आदमी को, है कि नहीं। चलिए, तो इस तरह से उम्मीद है कि आपको और अच्छा तरीका से सभी चीजें समझ में आना स्टार्ट हो गया होगा और आप भली भांति इसको निकालना सीख गए होंगे। चलिए फिर यहाँ देखते हैं हम लोग सिक्स नंबर में, निकालिए ना निकालिए। अब इसी तरह से देखिए बहुत सारा एग्जाम्पल है। देखिए यहाँ पे आपके लिए लाए हैं इलेवन, अभी सिर्फ इलेवन है और आपको होमवर्क के रूप में जो आपको असाइनमेंट आज दिया जाएगा वो तो अलग ही है। आप क्या कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा कि जितना भी मैं आपको होमवर्क के तौर पर दूंगा आप उसको पूरा जी जान लगा दीजिएगा उसमें और खुद उसको मेहनत करके सभी बनाने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। और तुरंत हम क्या करेंगे, अगला लेक्चर मतलब एक लेक्चर बना देंगे उसका सॉल्यूशन, ताकि आप उसमें मैच करके देखें कि उसका कितना कितना आंसर था और आप कहाँ मिस्टेक कर गए, है कि नहीं। चलिए, तो इस तरह से आपको क्या होगा कि और ज्यादा नॉलेज हो पाएगा। चलिए सिक्स नंबर में आप किसको निकालेंगे, सेंटर मेटल आइटम आपका क्या चाहिए, प्लेटिनम निकालिए। अब यहाँ पे देखें कि उसको मान लेंगे एक्स प्लस, अब जल्दी जल्दी करते हैं, ठीक है। उम्मीद है कि आप सभी सीख गए हैं, तो लेट करने से क्या यहाँ पे चलिए हम लोग जल्दी जल्दी सॉल्व करते हैं। अब फिर यहाँ देखें कि अमोनिया है, क्या चाहिए यहाँ पे, अमीन है, अमीन के ऊपर कितना चार्ज होता है, जीरो, तो यहाँ पे जीरो हो गया। अब फिर यहाँ से इंटू कितना था, दो है, तो दो है तो दो बार यहाँ से इंटू हो गया प्लस। अब फिर यहाँ देखिए क्लोराइड, क्लोराइड है तो इसके ऊपर कितना चार्ज, माइनस वन। और फिर यहाँ पे देखिए एक ही था तो एक है तो उसको गुना नहीं करेंगे, चलिए प्लस। और फिर यहाँ पे देखिए NO2, NO2 के ऊपर कितना चार्ज, माइनस वन, कितना होता है, माइनस वन, और कितना है तो एक ही है तो खत्म कहानी। और फिर यहाँ पे देखिए न्यूट्रल हम लोग को कॉम्प्लेक्स था, इसी चलते किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो का। अब सॉल्व कीजिए, यहाँ से एक्स हो गया और फिर यहाँ से कितना हो जाएगा, जीरो हो गया, फिर वहां से माइनस वन हो गया, वहां से भी minus one is equal to zero. जब सॉल्व कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, एक्स बराबर प्लस टू हो जाएगा, कितना हो गया, एक्स बराबर प्लस टू। तो हम लोग समझ गए कि इसके ऊपर कितना चार्ज हो जाएगा, प्लस टू, मतलब इसका ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू आ गया। चलिए कोऑर्डिनेशन नंबर जल्दी जल्दी निकालिए, आप तो समझ गए। चलिए अमीन, अमीन है कि आपका क्या है, मोनोडेंटेड लिगेंड, मोनोडेंटेड लिगेंड मतलब कि वन हो जाएगा और वन इंटू डेंटिसिटी, डेंटिसिटी कितना है टू, तो वन इंटू टू कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, मतलब यहाँ से कितना आ गया, टू आ गया इसका। अब फिर यहाँ देखिए क्लोराइड, क्लोराइड के क्या चाहिए हम लोग को, मोनोडेंटेड लिगेंड है, तो मोनोडेंटेड लिगेंड मतलब वन इंटू डेंटिसिटी वन, और फिर यहाँ देखिए डेंटिसिटी कितना है, एक ही तो है, यहाँ कुछ नहीं है तो मतलब एक है, मतलब वन इंटू वन कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। चलिए वन हो गया प्लस। अब यहाँ पे देखिए एनओ टू माइनस, क्या चाहिए, एनओ टू माइनस। अब ये भी आपका क्या चाहिए, मोनोडेंटेड लिगेंड है, क्या चाहिए, मोनोडेंटेड लिगेंड है। अब मोनोडेंटेड लिगेंड है तो मोनोडेंटेड लिगेंड का तो वन इंटू डेंटिसिटी, तो यहाँ पे देखिए वन इंटू, तो यहाँ पे डेंटिसिटी कितना, एक ही तो है, तो इसी चलते ये भी कितना हो जाएगा वन। अब यहाँ देखिए टू वन वन जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा आपका कोऑर्डिनेशन नंबर देखने को मिलेगा आपका फोर, कितना मिलेगा जी, फोर। उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा, है कि नहीं। चलिए फिर आप यहाँ पे देखिए इसको निकालिए, चलिए निकाल लीजिए आराम से। आप फिर यहाँ पे निकालना किसको है, तो यहाँ पे देख रहे हैं क्रोमियम का निकालना है, चलिए निकालिए फटाफट। अब यहाँ पे देखिए एन एच फोर का निकालिए, क्या चीज निकालना है, एन एच फोर का। तो आप जानते हैं कि एन एच फोर के ऊपर कितना होता है, प्लस वन चार्ज होता है। अभी, अभी यही लेक्चर में तो आपको डिस्कस किए जी। देखिए यहाँ पे, अब इतना जल्दी भूल मत जाइएगा। यहाँ पे देखिए ये कटायनिक स्पीसीज में क्या चीज था, एन एच फोर के ऊपर कितना चार्ज होता है, प्लस वन, तो उसके ऊपर कितना चार्ज हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो वही सब देखिए सभी चीज याद करना बहुत जरूरी है, तभी आप जल्दी जल्दी बना पाइएगा, ठीक है। अब हम कैसे जान गए, तो भैया मुझे भी नहीं आता था, तो मैं बहुत बार प्रैक्टिस किया होगा ना अपना टाइम में, तो इसी चलते मुझे इतना सारा कुछ याद है। तो आप भी मेहनत कीजिए, आपको भी याद होगा, आप भी चुटकी में सारा क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पे देखिए एन एच फोर के ऊपर कितना चार्ज, तो प्लस वन है कि नहीं। चलिए अब फिर इतना चार्ज हो गया उसके ऊपर, अब एक ही था तो एक ही है, फिर प्लस। अब यहाँ पे क्रोमियम को निकालना है तो एक्स मान लिए, चलिए प्लस। अब यहाँ पे देखिए एन एच थ्री, फिर यहाँ पे देख रहे हैं इसके ऊपर क्या होता था, जीरो चार्ज, तो जीरो इंटू टू हो जाएगा, कितना हो जाएगा जी, जीरो इंटू टू हो जाएगा, फिर प्लस। अब फिर यहाँ पे देखिए कि एस सी एन के ऊपर कितना चार्ज, माइनस वन, और माइनस वन यहाँ फिर मल्टीप्लाई कर देंगे, और कैसा कैसा है, कितना है यहाँ पे चार, तो चार गो है तो यहाँ से चार से मल्टीप्लाई कर देंगे बराबर जीरो। जीरो क्यों? क्योंकि न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है। अब सॉल्व कीजिए, यहाँ से वन हो गया प्लस यहाँ पे एक्स हो गया प्लस यहाँ पे जीरो हो गया, फिर वहां से सॉल्व कीजिएगा तो माइनस फोर हो जाएगा बराबर जीरो। अब यहाँ पे जब एक्स बराबर कीजिएगा तो आपका क्या हो जाएगा, प्लस थ्री, कितना हो जाएगा, प्लस थ्री। तो इस तरह से फिर देखिए क्रोमियम के ऊपर कितना हो जाएगा, प्लस थ्री चार्ज हो जाएगा, वही उसका ऑक्सीडेशन स्टेट। अब फिर यहाँ से बात आता है कोऑर्डिनेशन नंबर का, क्या चीज, कोऑर्डिनेशन नंबर का। देखिए मुंह जबानी निकाल देंगे अब तुरंत। देखिए लिगेंड का देखना है, यहाँ से देखिए, अब फिर एन एच थ्री ये क्या चीज आता है हम लोग को, मोनोडेंटेट, तो वन इंटू डेंटिसिटी, तो वन इंटू डेंटिसिटी, तो डेंटिसिटी कितना है, टू है यहाँ पे, तो टू है तो वन इंटू टू कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। और फिर प्लस, अब यहाँ पे देखिए एस सी एन, ये भी हम लोग को क्या आता है, तो मोनोडेंटेड लिगेंड का एग्जांपल है। मोनोडेंटेड लिगेंड तो मतलब कि वन इंटू डेंटिसिटी, तो वन इंटू डेंटिसिटी, डेंटिसिटी में कितना है चार, तो वन इंटू चार तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए अब टू प्लस फोर कितना हो जाएगा जी, सिक्स, तो आ गया, बस इतना आसान है जी। देखिए बहुत आराम लगा होगा आपको भी। चलिए अब इसी तरह से आप क्या कीजिएगा, इसको भी सॉल्व कीजिए। चलिए कर लेते हैं। अब यहाँ पे फिर इसको निकालना है, चलिए फिर मान लेते हैं इसको क्या चाहिए, एक्स और फिर प्लस, अब यहाँ पे देखिए अमीन है, अमीन के ऊपर कितना चार्ज, जीरो चार्ज, खत्म, जीरो प्लस। अब यहाँ पे देखिए वाटर, वाटर भी क्या होता है, इसके ऊपर भी जीरो चार्ज, तो फिर ये क्या हो गया जीरो, और फिर प्लस। अब यहाँ पे देखिए सी एल आ गया, सी एल के ऊपर माइनस वन, तो माइनस वन और इंटू थ्री कितना हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा। तो वही जैसा करना है, माइनस वन और इंटू कितना हो जाएगा थ्री, और is equal to zero. Zero क्यों, क्योंकि न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है। चलिए अब यहाँ से एक्स प्लस जीरो हो जाएगा और माइनस कितना हो जाएगा three is equal to zero, तो x बराबर कितना हो जाएगा प्लस थ्री, कितना आ गया, देखिए कितना आराम से निकल जाता है। तो इसके ऊपर कितना हो गया प्लस थ्री आ गया बस। अब फिर चलिए कोऑर्डिनेशन नंबर निकालिए, कोऑर्डिनेशन नंबर कैसे निकालेंगे, फिर यहाँ देखिए ये हम लोग लिगेंड को देखेंगे। अब लिगेंड में इसको शामिल मत कर लीजिएगा <laughs> है कि नहीं, क्योंकि ये क्या चीज है हम लोग को स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर है, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो रहता है उसी को हम लोग लिगेंड बोलते हैं। अब चलिए ये अमीन, अमीन क्या है, मोनोडेंटेड है, मोनोडेंटेड मतलब कि वन है, और यहाँ पे देखिए डेंटिसिटी में क्या है एक ही है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका वन हो जाएगा प्लस। अब ये भी मोनोडेंटेड लिगेंड और वो भी कितना है एक ही है, तो वन इंटू वन कितना हो जाएगा वन, तो इस हिसाब से इसको जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा आपका जो कोऑर्डिनेशन नंबर हो जाएगा वो कितना हो जाएगा टू हो जाएगा। देखिए कितना आराम होता है जी निकालने में, कोई टफ है, कुछ नहीं टफ है, बस आपको समझने का देर था। आप उम्मीद है कि बहुत आराम तरीके से आप समझ गए होंगे। चलिए यहाँ पे क्रोमियम को निकालिए, फिर यहाँ देखिए इसको निकालना है, फिर यहाँ पे एक्स हो जाएगा प्लस, अब Cl को, Cl के ऊपर कितना चार्ज, तो माइनस वन चार्ज। अब कितना है Cl, तो यहाँ पे तीन Cl है, तो फिर गुना कर देंगे किससे, तीन से। चलिए प्लस फिर PY, अब फिर इसको आपको याद होना चाहिए कि इसके ऊपर चार्ज कितना है भाई, अब आपको याद ही नहीं है तो फिर आपके बनेगा क्या, नहीं बनेगा। तो PY क्या होता है, पायरिडीन होता है, क्या होता है जी, पायरिडीन। चलिए उसका स्ट्रक्चर भी बना देते हैं अगर आप भूल गए होंगे तो। चलिए इस तरह से होता है, यहाँ पे क्या होता है नाइट्रोजन होता है और यहाँ पे इसके पास लोन पेयर होता है। बात समझ में आया? अब इसी तरह से आप बना लीजिएगा।
बात समझ में आया? चलिए इस तरह से रहता है। ये क्या चीज है, पैरिडीन है। क्या चीज है, पैरिडीन। और पैरिडीन के ऊपर कितना चार्ज है, तो कुछ चार्ज तो है ही नहीं जी, तो कुछ चार्ज नहीं है तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब ऐसा ऐसा केस कितना है, तो तीन है तो तीन, और फिर यहाँ पे जीरो। अब इसको सॉल्व कीजिए, क्या हो जाएगा, एक्स, और यहाँ से कितना हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा, और प्लस में यहाँ क्या हो जाएगा, zero is equals to zero. जब यहाँ पे सॉल्व कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, एक्स बराबर जो निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, प्लस थ्री हो जाएगा। कितना हो जाएगा, प्लस थ्री। तो आप समझ गए कि यहाँ इसके ऊपर कितना है, प्लस थ्री चार्ज है। देखिए कितना आसान होता है, ठीक है ना। चलिए अब यहाँ पे देखिए फिर इसका COORDINATION नंबर भी निकालना है, मेन चीज तो वही चीज है आपका COORDINATION नंबर। चलिए अब COORDINATION नंबर निकालना, कितना निकालेंगे, देखिए क्लोरीन, क्लोरीन का आपका क्या चाहिए, मोनोडेंटेट। मोनोडेंटेट मतलब one into denticity, one into denticity मतलब कि यहाँ पे वन इंटू थ्री, डेंटिसिटी में कितना है थ्री, तो वन इंटू थ्री कितना हो जाएगा थ्री, और प्लस में अब यहाँ पे देखिए ये पैरिडीन, पैरिडीन में क्या होता है, ये मोनोडेंटेट होगा कि डाइडेंटेट, तो आप यहाँ से देखिए कि कितना यहाँ पे लोन पेयर डोनेट कर सकता है जी, सिर्फ एक ही ना कर सकता है, मतलब मोनोडेंटेट लिगेंड में आता होगा, तो वन इंटू डेंटिसिटी हो जाएगा ये भी, तो वन इंटू डेंटिसिटी, डेंटिसिटी में कितना है थ्री है, तो वन इंटू थ्री कितना हो जाएगा थ्री, मतलब फिर देखिए थ्री प्लस थ्री कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, कितना हो जाएगा जी सिक्स, तो COORDINATION नंबर कितना हो गया सिक्स। देखिए कितना आराम था। अब देखिए ये थोड़ा सा स्पेशल टाइप क्वेश्चन आ गया, क्या हो गया जी, स्पेशल टाइप क्वेश्चन आ गया टेन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ऐसा आपको एक ही जगह देखा मिल, देखने को मिला, और ऐसा ऐसा अगर एग्जांपल कहीं पे देखने को मिलेगा तो आप क्या कीजिएगा, इसको थोड़ा सा बना लीजिएगा हैवी तरीका से। आप देखिए इसको स्पेशल क्यों कहा गया है, सो इसको डायरेक्टली अगर आप बनाना चाहे तो नहीं बना पाएंगे, क्यों, देखिए यहाँ पे आप ऊपर वाला जितना भी एग्जाम्पल लिए हैं कहीं भी आप देख सकते हैं कि स्क्वायर ब्रैकेट के नीचे जो यहाँ पे हम लोग लिखे हैं, तो स्क्वायर ब्रैकेट के नीचे कोई नंबर हम लोग को लिखा हुआ नहीं होता था, कोई लिखा हुआ होता था नहीं, देखिए यहाँ पे है क्या, नहीं है, यहाँ पे देखिए है क्या, नहीं है, नहीं है, तो नहीं है तो इसको फिर हम लोग अरेंज कैसे करेंगे, अगर डायरेक्टली निकालना चाहेंगे तो फिर फंस जाएंगे हम लोग, क्या करेंगे, फंस जाएंगे। तो इसको सबसे पहले हम लोग को अरेंज करना पड़ता है, क्या करना पड़-, पड़ता है, तो हम लोग अरेंज करना पड़ता है। तो क्या करते हैं, तो जब भी हम लोग, आ, कोई भी हम लोग लिखते थे, मान के चलिए हम लोग जब लिखते थे, मान के चलिए यहाँ पे, आ, C S C L two लिखते हैं, क्या चीज लिखते थे, C S C L two लिखते हैं इस तरह से। तो हम लोग इसको कैसे लिखते थे, तो हम लोग लिखते थे इस तरह से कि यहाँ से सी एल सी ए रहता था और यहाँ से क्लोरीन रहता है। तो हम लोग जानते हैं कि इसके, इसका जो वैलेंसी होता है वो कितना होता है, तो टू होता है, कितना होता है टू, और यहाँ पे सी एल का कितना होता है वन। तो ये दोनों हम लोग क्या होता था, क्रॉस हो जाता था, तब लिखाता था कि यहाँ से वन गुना होता था सी ए से, तो हो जाता है क्या चीज सी ए और सी एल टू, तो सी एल टू क्या हो जाता था कि ये दोनों मल्टीप्लाई होता था तो वहाँ पे टू चल जाता था। इस तरह से हम लोग इसका फॉर्मूला लिखते थे। उसी हिसाब से इसको लिखना, इसको लिखना। अब इसको लिखेंगे कैसे, तो यहाँ पे देखिए एफ ई फोर है, क्या चाहिए, एफ ई फोर है, और यहाँ पे क्या है, थ्री है, क्या चाहिए यहाँ पे थ्री। तो ये थ्री क्या हो जाएगा, उसके ऊपर चार्ज हो जाएगा, और ये फोर है उसके ऊपर चार्ज हो जाएगा। और हम लोग जानते हैं कि ये जो क्या है, ये हम लोग को कटायन है, और इधर वाला हम लोग क्या हो जाएगा, अनायन के रूप में आ जाएगा। कैसे, कैसे कि फिर हम लोग फॉर्मूला लिखते हैं, तो यहाँ पे देखिए जब भी लिखते हैं तो शुरू वाला क्या हो जाता है, हम लोग को कटायन होता है, बाद में हम लोग क्या होता है, अनायन होता है। तो उसी तरह से अब ये जो थ्री है, थ्री कहाँ चल जाएगा, उसके ऊपर चार्ज हो जाएगा, मतलब कि आपका ये इस तरह से हो जाएगा, एफ ई यहाँ पे कितना हो जाएगा, थ्री प्लस हो जाएगा, और ये आपका क्या हो जाएगा, तो आपका इस तरह से हो जाएगा एफ ई सी एन, और यहाँ पे कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, और इसके ऊपर कितना हो जाएगा, यहाँ पे फोर था तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फोर माइनस हो जाएगा, क्या हो जाएगा, फोर माइनस हो जाएगा। तो इस तरह से इसको लिखना है। देखिए स्पेशल टाइप का क्वेश्चन है, इसी चलते आपको यहाँ पे बताया जा रहा है, ठीक ना। तो इस तरह से आप कीजिएगा, जब भी आपको इस तरह से स्क्वायर ब्रैकेट के नीचे अगर कोई संख्या दिखा तो क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, ठीक है ना। जो यहाँ रहेगा वो उधर उसके ऊपर चल जाएगा और यहाँ जो रहता है उसके ऊपर चल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ हम लोग शुरू वाला जानते हैं कि वो कटायनिक रहता है और बगल वाला क्या रहता है, अनायनिक। अब ये अनायनिक था, इसी चलते यहाँ पे फोर वाला तो गया था इसके ऊपर, लेकिन यहाँ पे नेगेटिव अपने से डाल दिए, क्यों, क्योंकि यह अनायन वाला पोर्शन में गया, ठीक है। चलिए अब हम लोग को क्या करना है, सेंट्रल मेटल आइटम का ही हम लोग को निकालना है ऑक्सीडेशन स्टेट, मतलब कि सिर्फ और सिर्फ इसको निकालना है। तो इसी चलते इसको क्या करेंगे, उतना हम लोग ना लिख करके सिर्फ क्या लिखेंगे, तो इसको सिर्फ हम लोग इसको छोड़ देंगे और इसको सिर्फ लिखेंगे। इसको कैसे लिखेंगे, देखिए यहाँ पे, तो इसको लिखेंगे हम लोग को एफ ही लिखेंगे, और फिर हम लोग को क्या चाहिए, तो यहाँ पे सी एन है और यहाँ पे सिक्स है और ऊपर में कितना है, फोर माइनस है। अब हम लोग सिर्फ और सिर्फ इसका हम लोग ऑक्सीडेशन स्टेट निकालेंगे, उसको छोड़ दिया क्योंकि इसको तो पता ही था। और कुल मिला के जो चार्ज है ना, चार्ज यहाँ पे सेपरेट हो गया, तो ये तो अलग हो गया अनायनिक, और ये तो हम लोग उधर हो गया। अब इसको हम लोग क्या बोलेंगे, तो ये हम लोग को हो गया अनायनिक कॉम्प्लेक्स का एग्जाम्पल हो गया। क्या हो गया, अनायनिक कॉम्प्लेक्स का एग्जाम्पल हो गया। तो अनायनिक कॉम्प्लेक्स का एग्जाम्पल हो गया, तो अब इसको ऑक्सीडेशन स्टेट निकालिए, कैसे निकालेंगे देखिए आप, ये ऑक्सीडेशन स्टेट जब निकालेंगे तो यहाँ पे देखिए फिर इसको निकालना, तो ये क्या हो जाएगा, एक्स मान लेंगे, फिर प्लस। अब यहाँ देखिए साइनाइड है, क्या चाहिए, साइनाइड है। अब यहाँ पे देखिए इसके ऊपर कितना होता है, माइनस वन होता है, क्या होता है, माइनस वन, तो यहाँ पे माइनस वन हो जाएगा उसके ऊपर चार्ज, और कितना है वैसा वैसा छह है, तो यहाँ पे कितना मल्टीप्लाई हो जाएगा, सिक्स इज इक्वल्स टू। अब इज इक्वल्स टू देखिए यहाँ पे जीरो नहीं होगा। अभी देखिए कि यह जो हम लोग को क्वेश्चन है ये हम लोग को कैसा बन गया है, तो ये हम लोग को अनायनिक, हम लोग को अनायनिक कॉम्प्लेक्स बन गया। कैसा, अनायनिक कॉम्प्लेक्स। और हम लोग ऊपर देखे थे कि हम लोग अगर न्यूट्रल होता था तो न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स का जो सम करेंगे हर एक का ऑक्सीडेशन स्टेट तो किसके इक्वल आता था, जीरो। और अगर आयनिक होता था, क्या चीज, चाहे वो कटायनिक हो या फिर अनायनिक हो, तो उसके ऊपर जो चार्ज होता है उसी के इक्वल होता था। तो इसी चलते ये कैसा, किसके इक्वल हो जाएगा, तो ये माइनस फोर का इक्वल हो जाएगा। बात समझ में? अब सॉल्व कीजिए, कितना हो जाएगा, एक्स और यहाँ से minus six is equal to कितना हो जाएगा, माइनस फोर। जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, एक्स बराबर प्लस टू हो जाएगा। कितना हो जाएगा जी, एक्स बराबर प्लस टू हो जाएगा। तो अभी आपको समझ में आ गया कि ये जो फेरस है, जो आयरन है, इसके ऊपर कितना चार्ज है, तो प्लस टू चार्ज है, तो ऑक्सीडेशन स्टेट निकल गया। आप चलिए निकालते हैं हम लोग क्या चाहिए, कोऑर्डिनेशन नंबर। क्या चीज निकालते हैं, कोऑर्डिनेशन नंबर।
COORDINATION नंबर कितना आ जाएगा देखिए आप, फिर फिर जाएंगे यहाँ पे लिगेंड के पास, लिगेंड कौन है, तो लिगेंड ये है। अब लिगेंड के पास गए तो यहाँ पे देख रहे हैं कि सी एन, सी एन हम लोग जानते हैं कि मोनोडेंटेड लिगेंड है। क्या चाहिए, मोनोडेंटेड लिगेंड है। तो मोनोडेंटेड लिगेंड है तो मोनोडेंटेड मतलब वन इंटू डेंटिसिटी, क्या होगा, वन इंटू डेंटिसिटी। तो वन इंटू डेंटिसिटी कितना है, तो सिक्स है, तो वन इंटू सिक्स कितना हो जाएगा, सिक्स। तो इसी चलते इसका डेंटिसिटी कितना हो जाएगा, मतलब COORDINATION नंबर कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। बस इतना ही आसान था। देखिए ये स्पेशल टाइप का था, इसी चलते यहाँ स्टार भी लगा दिए थे। आप इसको अच्छा तरीके से देख लीजिएगा कि इसको हम लोग कैसे लिखते हैं। जब भी यहाँ पे स-, ऐसा लिख देगा कि हम लोग को स्क्वायर ब्रैकेट के बाग-, बगल में हम लोग नीचे अगर कोई संख्या लिखा रहेगा तो उसको हम लोग कैसे डील करेंगे। सो बात समझ में आया? तो इसी तरह से कर देना कि क्रॉस कर देना है, क्रॉस करने के बाद उसके ऊपर चार्ज तो आप समझ गए कि कैसे कैसे देना है। सो बात समझ में आया? तो यहाँ से हम लोग यहाँ से इसका ऑक्सीडेशन स्टेट और COORDINATION नंबर भी निकाल लिया। तो चलिए यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन हम लोग डील करते हैं। अब इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे ये हम लोग देखते हैं। चलिए निकालिए इसको। तो चलिए सबसे पहले देखिए कि इसको निकालेंगे कैसे। तो फिर हम लोग को यहाँ पे सेंट्रल मेटल आइटम कौन है, तो फिर हम लोग को क्रोमियम है। तो चलिए निकालते हैं आराम से। तो इसको जब निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा, इसके ऊपर प्लस वन चार्ज। चलिए फिर प्लस इसको नहीं निकालना है तो इसको क्या लिख देंगे, एक्स लिख देंगे प्लस। अब यहाँ पे देखिए क्या हो गया, एक्वा आ गया। क्या आ गया, एक्वा। और एक्वा के ऊपर क्या होता है, प्लस मतलब कि जीरो चार्ज होता है क्योंकि वह न्यूट्रल लिगेंड होता है। तो इसी चलते इसका क्या हो जाएगा, जीरो और इंटू में कितना हो जाएगा, टू। ये हो गया। फिर प्लस अब ये देखिए ये यहाँ पे देख रहे हैं ऑक्सोलेटो है, क्या चाहिए, ऑक्सोलेटो। और इसका ऊपर कितना चार्ज होता है, तो माइनस टू होता है। कितना होता है जी, माइनस टू चार्ज होता है। तो हम लोग ये भी जान गए माइनस टू और इंटू में कितना हो जाएगा, यहाँ पे कितना है जी, टू है, तो यहाँ पे टू हो जाएगा। और फिर प्लस में और फिर यहाँ देखिए कि ये जो वाटर है, अब फिर आप बोलिएगा कि यहाँ पे एक्वा बोल रहे हैं और इसको वाटर बोल रहे हैं। तो देखिए ये जो यहाँ पे एच टू ओ था ये हम लोग को लिगेंड के रूप में आ रहा था और लिगेंड में हम लोग एक्वा बोलते हैं, क्या बोलते हैं, एक्वा। लेकिन यहाँ जो एच टू ओ है ये हम लोग को नॉर्मल में है, क्या चाहिए, नॉर्मल में, क्योंकि स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर में नहीं ना है, बाहर है। तो इसी चलते इसको हम लोग क्या बोलेंगे, वाटर बोलेंगे। ये तो लिगेंड के रूप में तो नहीं ना है शामिल हो रहा है, इसी चलते इसको वाटर है, इसको क्या बोलेंगे, एक्वा। और फिर यहाँ देख रहे हैं कि ये भी तो हम लोग को क्या है, इसके ऊपर कोई चार्ज रहता है क्या, नहीं, नहीं होता है, मतलब क्या हो गया, जीरो। अब फिर यहाँ पे देख रहे हैं कि जीरो और इंटू में कितना वाटर है, तो यहाँ पे देख रहे हैं तीन मोल वाटर था, तो इसी चलते यहाँ कितना हो जाएगा थ्री। और फिर इज इक्वल टू ये न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है, इसी चलते किसके इक्वल हो जाएगा अब जीरो। चलिए सॉल्व कीजिए, यहाँ से वन हो जाएगा प्लस यहाँ पे एक्स हो गया, फिर यहाँ से कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा, फिर यहाँ से सॉल्व होकर कितना हो जाएगा माइनस फोर हो जाएगा, फिर यहाँ से कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा, इज इक्वल टू जीरो। जब सॉल्व कीजिएगा तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा प्लस थ्री हो जाएगा, कितना हो जाएगा प्लस थ्री। इसका मतलब हो गया कि क्रोमियम के ऊपर कितना हो जाएगा प्लस थ्री चार्ज हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से इसका ऑक्सीडेशन स्टेट भी हम लोग निकाल लिए। अब बात आता है हम लोग का COORDINATION नंबर का, तो कैसे निकालेंगे, फिर देखिए सबसे पहले देखेंगे लिगेंड कौन कौन है, तो एक यहाँ है और एक यहाँ। तो एक्वा, एक्वा क्या है हम लोग को, तो मोनोडेंटेड लिगेंड है, कैसी है, मोनोडेंटेड लिगेंड। तो हम लोग जानते हैं कि वन इंटू डेंटिसिटी होता है, क्या होता है, वन इंटू डेंटिसिटी। तो डेंटिसिटी यहाँ कितना नंबर में है, तो दो है, तो यहाँ कितना हो जाएगा दो हो जाएगा। और फिर यहाँ से प्लस, अब फिर यहाँ देखिए ये क्या चीज है, तो ये हम लोग होता है ऑक्सोलेटो जो है ये हम लोग को बाइडेंटेड है, क्या है, बाइडेंटेड। तो बाइडेंटेड का फॉर्मूला क्या होता था, टू इंटू डेंटिसिटी। अब डेंटिसिटी कितना है यहाँ पे, टू है, कितना है टू, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टू हो जाएगा। चलिए तो इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे टू हो जाएगा और प्लस में क्या हो जाएगा फोर, तो मतलब कि कितना हो गया सिक्स। तो कोऑर्डिनेशन नंबर जो निकला वो कितना आ गया, सिक्स आ गया। बात समझ में आया? तो इस तरह से हम लोग इसका कोऑर्डिनेशन नंबर निकाल लिए। अब यहाँ पे देखिए अभी क्रॉस क्रॉस मत कीजिएगा, ये जो थ्री है वो उसके साथ है, वाटर के साथ, इसके नीचे नहीं लिखा हुआ था, ठीक है ना, तो इस तरह घबराइएगा मत। चलिए तो इस तरह से हम लोग क्या किए, यहाँ पे कुछ कोऑर्डिनेशन नंबर निकालने का और ऑक्सीडेशन नंबर निकालने का यहाँ पे प्रैक्टिस किए। तो बताइए इस तरह से अगर कहीं भी आपको कॉम्प्लेक्स साल्ट मिल गया तो क्या आप उसको सॉल्व कर लेंगे? तो बिल्कुल, अगर आपके पास जैसा भी जो भी बुक होंगे केमिस्ट्री का, तो और आप वहां पे जाइएगा कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री खोलिएगा और वहां पे अगर कोई भी आपको मॉलिक्यूल दिखा कॉम्प्लेक्स, मतलब जब भी आपको कॉम्प्लेक्स मिला वहां पे साल्ट, तो उसका जब भी वहां पे जो भी कंपाउंड होंगे सभी का आप क्या कीजिएगा, कोऑर्डिनेशन नंबर और ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने की प्रयास कीजिएगा। अब रही बात कि आपको यहाँ पे जितने भी सॉल्व किए, तो देखिए यहाँ पे जितने भी इंपॉर्टेंट थे सभी इंपॉर्टेंट चीज को यहाँ पे लाने की हम कोशिश किए हैं। हालांकि इतना में आपको काम नहीं चलेगा, आपको तो पूरा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप खुद से बनाने की प्रैक्टिस नहीं करेंगे, जब तक आप देखिए बहुत बार आपसे गलती होगी, ये तो पूरा परफेक्ट है, ठीक है। जैसे ही अभी हम बहुत सारा क्वेश्चन आपको होमवर्क के रूप में देने वाले हैं, तो जब आप उसको बनाने के लिए बैठेंगे तो आप देखेंगे तो आप बहुत सारे क्वेश्चंस में गलत जरूर करेंगे। क्यों करेंगे ऐसा? क्योंकि बहुत सारा चीज में क्या होता है कि हमको थोड़ा कंसेप्ट नहीं पता हो पाता कि अच्छा इसमें ये होता, अच्छा इसमें ये होता। तो इसी चलते आपको एक दिन का मौका दे रहे हैं, आपको अभी एक मतलब कि लेक्चर बना दिया जा रहा है जिसमें आपको होमवर्क मिलेगा, तो आप उसको खुद से बनाने के प्रयास कीजिएगा और तुरंत उसके बाद क्या करेंगे, हम एक लेक्चर अपलोड करेंगे जिसमें जितना क्वेश्चन देंगे, चालीस या पैंतालीस जितना क्वेश्चन रहेंगे सभी का उसका वीडियो सॉल्यूशन भी डाल देंगे, ताकि आप उसमें देखें कि आपका क्या-क्या गलती रह गया और कैसे उसको सुधार कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपका पूरा मजबूत हो जाएगा और मजबूत हो जाएगा तो फिर मजा आ जाएगा आगे जाके। कोई भी किसी तरह का कंपाउंड दे देगा तो उसका भी हम लोग ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लेंगे, कोऑर्डिनेशन नंबर भी निकाल लेंगे, है कि नहीं। तो इस तरह से फिर हम लोग मस्त हो जाएंगे पूरा। तो आशा है कि आज का लेक्चर आपको बहुत पसंद आया होगा। पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक करें, क्योंकि देखिए दोस्त आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हो, कंजूसी क्यों करते हो? आपको जब इतना मेहनत करके आपके लिए वीडियो बना रहे हैं और आपको सिखा रहे हैं, इतना एंजॉय के साथ आपको पढ़ा रहे हैं, तो इसके लिए आप वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि वो भी हमसे जुड़ सके और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमसे जुड़कर अच्छा तरीके से पढ़ सके, ठीक है। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल में नए हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ओपन कर ले, ठीक है, तो ताकि हम जो भी वीडियो वहाँ पे अपलोड करें तो आप तक हर एक नोटिफिकेशन पहुँचता रहे, जिससे आप और अच्छा तरीका से पढ़ाई कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों, फिर हम लोग मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए ओके बाय।